हेलो एवरीवन, मैं हूं Arpit from LearnoHub, the free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology for absolutely free at LearnoHub.com। तो अब हमें स्टार्ट करना है हमारे कुछ और क्वेश्चन और ख़त्म करना है उसी के साथ ये वाला पूरा चैप्टर, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन से इस वीडियो के। चलो देखो फिर, तो देखो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि amongst the following compound identify which are insoluble, partially soluble and highly soluble in water. ठीक है, तो हमें बताना है कि कौन सा सॉल्युबल है, कौन सा इनसॉल्युबल है, कौन सा पार्शियली सॉल्युबल है। पार्शियली सॉल्युबल मतलब कि जो आधा सॉल्युबल है और आधा सॉल्युबल नहीं हो पाया है, समझ गए ये बात, ठीक है। तो चलो ये कंपाउंड हमको दिए हुए हैं, हमको देखना है। पहला पहला कंपाउंड है फिनॉल। तो इन सब के सबसे पहले तो एक काम करते हैं, हम फॉर्मूले लिख लेते हैं, उससे आपको पूरा समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। तो देखो पहला दिया है तुम्हें क्या, पहला दिया तुम्हें फिनॉल। फिनॉल क्या है, फिनॉल होता है बेंजीन के ऊपर होता है OH, बेंजीन के ऊपर होता है OH, ठीक, पहला फिनॉल। दूसरा है कौन सा, टोलुइन है, ठीक है। तो देखो टोलुइन क्या होता है, सेम बेंजीन के ऊपर अगर हम लगा दें मिथाइल CH3, ये होता है टोलुइन, ठीक। उसके बाद तुम्हारा formic acid, formic acid IC लगा है तो कौन सा होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड होगा, ठीक है। वो देख लेते हैं, उसको मैं पूरा ओपन करके लिख रहा हूँ। होता ये ऐसा है HCOOH, इसको मैं लिख रहा हूँ C डबल बॉन्ड O, ये OH और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, ठीक, ये हो गया फॉर्मिक एसिड। उसके बाद तुम्हारा कौन सा है, इथाइलिन ग्लाइकॉल। अब इथाइलिन मतलब होता है कि CH2, मतलब इथाइल मतलब क्या होता है, दो CH, ठीक है, ये होगा CH, ये CH, ये तो होगा इथाइल। अब ग्लाइकॉल क्या होता है, जब इन दोनों के ऊपर एक एक OH ग्रुप लगा हो, ठीक, ये होता है इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक है, ये वाला हो गया। अब उसके बाद देखते हैं क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म हम बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, वो क्या होता है, ये होता है C, यहाँ पे तीन Cl और एक होता है H। इसी को हम सीधे सिंपल फॉर्म में लिखना चाहें तो इस, इसके बाजू में लिख रहा हूँ, यह होता है C H three C H C L three, ठीक है, C H C L three. उसके बाद तुम्हारा कौन सा दिया है, तुम्हारा दिया है पेंटेनॉल। पेंटेनॉल मतलब पांच कार्बन की चेन, ठीक है। सबसे पहले देखो कार्बन की पांच चेन, एक दो तीन, एक दो तीन चार, ये पांच, ये हो गया आपके पांच कार्बन, तो ये हो गया पेंटेन। अब उसके बाद देखो ऑल लगा है, मतलब क्या होगा यहाँ पे, अल्कोहल ग्रुप होगा, तो ठीक है, यहाँ पे लगा दो OH, ये हो गया OH, ठीक। अब क्या तुम्हें सेटिस्फाई करना है तो सीधे सीधे लगा दो CH3, वो तुम कर लोगे, बाकी सब पे CH2 CH2 लगा दो, बन जाएगा तुम्हारा पेंटेनॉल। अब तुम्हें निकालना क्या है वो देखो, तुम्हें निकालना क्या है, सॉल्युबल कौन सा, इनसॉल्युबल कौन सा। देखो क्या होता है कि जब भी तुम्हें एक फिनोमेना होता है, जब भी तुम्हें क्या देखे, देखो लाइक डिसॉल्व लाइक एक फिनोमेना होता है, हमने पढ़ा है लाइक डिसॉल्व लाइक, मतलब जो जैसा है वो वैसे में ही क्या होगा, डिजोल्व होगा। जैसे कि पोलर वाला अगर पोलर है तो वो पोलर में जाकर डिजोल्व होगा, नॉन पोलर है तो वो नॉन पोलर में जाकर डिजोल्व होगा। ये तो हमने पढ़ा है ना, ठीक है। अब देखो मैं क्या बोल रहा था कि जब भी तुम्हें क्या दिख जाए ओ एच टाइप के ग्रुप, ओ एच टाइप के तुम्हें जब भी ग्रुप दिख जाए तो समझ जाना कि वो पोलर नेचर के होंगे। अब क्यों होंगे? क्योंकि देखो जो ऑक्सीजन है वो होता है क्या, इलेक्ट्रोनेगेटिव। नेगेटिव्स का मतलब सीधे मैंने लिख दिया ठीक, नेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक। और हाइड्रोजन क्या होता है, हमें पता है हाइड्रोजन होता है इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक। अब क्या होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव इतना कम होता है ये, मतलब कि ये इतना कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है कि ये इससे क्या जाता है, खिंच जाता है, और खिंच जाता है इसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के कारण ये आपस में क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। समझ गए बात? हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे किसके साथ, दूसरे कोई मॉलिक्यूल के साथ जिसके पास भी क्या होगा, जिसके पास भी एक इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा और एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा। सिंपल सी बात है ना। तो देखो ये वाला पार्ट क्या है, ये ये है पोलर, ठीक, ये है पोलर तुम्हारा। और इतना पार्ट क्या है, ये देखो ये सिर्फ कार्बन कार्बन से बना है, और जहां पर तुम्हें कार्बन कार्बन की एक लंबी सी चेन दिख जाए समझ जाना वो लिपिड नेचर के होंगे, लिपिड होंगे, ठीक है। लिपिड नेचर मतलब कि वो ऑयल सॉल्युबल होंगे, समझ गए बात। तो ये क्या होगा तुम्हारा, ये हो जाएगा नॉन पोलर। जहां पर कार्बन की तुम्हें एक लंबी सी चेन दिखने लगे समझ जाना कि वो नॉन पोलर कंपाउंड होगा। तो ये नॉन पोलर, ये पोलर, ठीक है। तो ये कैसे सॉल्युबल होगा भाई, इतना पार्ट जो है वाटर में सॉल्युबल हो जाएगा और इतना पार्ट जो है वो रह जाएगा। और यही तो बोला था कि जब आधा डिजॉल्व हो जाए और आधा डिजॉल्व ना हो तो उसको क्या बोलते थे हम, पार्शियली सॉल्युबल, ठीक है। तो फिनॉल क्या है तुम्हारा, पार्शियली सॉल्युबल, समझ गए। बस ऐसे कॉन्सेप्ट लेते चलो और सुनो, अब देखते चलो। अब क्या है तुम्हारा टोलुइन। अब टोलुइन देखो ये कार्बन और बाकी सब तो कार्बन है ही है, ठीक है। तो ये भी डिजॉल्व नहीं होगा वाटर में और ये सब भी डिजॉल्व नहीं होंगे, समझिए बात, ठीक। ये सब, ये तो डिजॉल्व होगा ही नहीं क्योंकि ये नॉन पोलर है और ये तो नॉन पोलर हमने पढ़ा ही है, ये तो था ही, ठीक है। तो ये तो पूरा का पूरा नॉन पोलर है, तो ये क्या होगा, ये तुम्हारा होगा इनसॉल्युबल, समझ गए बात, ठीक। ये होगा तुम्हारा इनसॉल्युबल। अब उसके बाद तुम्हारा क्या है, फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड देखो ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑलरेडी है, यहाँ पर OH तुम्हें दिख ही रहा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस भी है, ठीक। तो ये क्या होगा, ये आपस में बनाएंगे क्या, पोलर बॉन्ड, मतलब पोलर, पोलर होगा ये नेचर के, क्योंकि पोलर बॉन्ड होंगे, यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा, यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपस में बना लेंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग दूसरे के साथ, और क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा डिजॉल्व, मतलब ये क्या हो जाएगा तुम्हारा सॉल्युबल। तो ये क्या है तुम्हारा, ये है तुम्हारा सॉल्युबल, समझ गए बात। अब देखो तुम्हारा इथाइलिन ग्लाइकॉल, इथाइलिन ग्लाइकॉल में इन सब के पास तो एक एक OH था, इसके पास क्या होगा, इसके पास तो दो दो हैं, दो दो हैं, तो मतलब हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी ज़्यादा ही होगी, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस भी एक के पास नहीं, अब तो दो के पास है, समझ गए बात। तो ये क्या होगा, ये तो तुम्हारा और हाईली सॉल्युबल होगा, ये ज़्यादा सॉल्युबल हो जाएगा, ये सॉल्युबल हो जाएगा तुम्हारा, ठीक। तो ये वाला क्या होगा तुम्हारा सॉल्युबल, समझ गए ना इतना तक, ठीक। अब उसके बाद देखो क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म का एक कॉन्सेप्ट देखना। क्लोरोफॉर्म के पास क्या है, क्लोरीन क्लोरीन, और क्लोरीन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फ्लोरीन और ऑक्सीजन के बाद क्लोरीन ही है ना, ठीक है। तो क्लोरीन क्या करेगा, क्लोरीन कार्बन से क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपने साइड, जिसके कारण इन सब के ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव, इसके ऊपर भी पार्शियल नेगेटिव, इसके ऊपर भी पार्शियल नेगेटिव, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारा पार्शियल पॉजिटिव, क्योंकि कार्बन से खींच रहा है, समझ गए बात, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन खींचने के कारण इन सब के ऊपर जनरेट हो जाएगा एक चार्ज, और जिस चार्ज के कारण ये हो जाएंगे थोड़े से पोलर, थोड़े से पोलर बोल रहा हूँ, इतने ज़्यादा भी नहीं हो जाएंगे, ये हो जाएंगे थोड़े से पोलर। और इसके कारण जो क्लोरोफॉर्म है वो इनसॉल्युबल तो नहीं, ये कैटेगरी में आने वाला था इनसॉल्युबल की, लेकिन सिर्फ ही जनरेशन ऑफ ये पोलर, पोलर क्या होगा, ये पोलर आयन हो गया, ठीक है। इसके ही कारण ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा तुम्हारा पार्शियली सॉल्युबल। समझ गई बात, चलो ठीक है। अब पेंटेनॉल का तुम लोग खुद बताओ एक बार, बता पाए, चलो ठीक, समझ गए होगे। अब देखो यहाँ पे क्या था, ये तो हमारा पूरा का पूरा क्या था, कार्बन का था, बेंजीन हमारा पूरा का पूरा कार्बन का बना था, और यहाँ पर OH था। क्या तुम्हें ये सिमिलर दिख रहा है, ये देखो ये पूरा का पूरा क्या बना है, कार्बन से बना है, और यहाँ पर OH है। बस डिफरेंस क्या है, डिफरेंस ये है कि ये रिंग सिस्टम था, ये ओपन सिस्टम है, यहाँ पर रिंग बनी है, यहाँ पे ओपन सिस्टम है, लेकिन क्या है, बना तो पूरा कार्बन से ही है ना, तो ये भी क्या होगा तुम्हारा, पार्शियली सॉल्युबल, पार्शियली सॉल्युबल। और एक बात और, कार्बन के, कार्बन के कहाँ तक, एथेनॉल ये सब तो सॉल्युबल होते हैं, क्योंकि वहाँ पे कार्बन की जो चेन है वो छोटी है, कार्बन की जो चेन है वो छोटी है, इसलिए वो होते हैं सॉल्युबल, ठीक है। जैसे जैसे तुम कार्बन की चेन अल्कोहल में भी बढ़ाते जाओगे, फंक्शनल ग्रुप तो सेम रहेगा, OH रहेगा, और वैसे वैसे ही तुम्हारा सॉल्युबिलिटी जो है वाटर में वो कम होती जाएगी, ठीक है। और ये सिर्फ वाटर में नहीं, जितने भी क्या हैं पोलर सॉल्वेंट है उन सब में होगा ये बात। चलो ठीक है, दूसरा देखो आप, चलो देखो अब ये वाला क्या कह रहा है कि if the density of some lake water is इतना तुम्हें डेंसिटी दी है, ठीक, and contains 92 gram of sodium plus ion, मतलब सोडियम आयन, ठीक, पर केजी ऑफ क्या वाटर, ठीक, पर केजी ऑफ वाटर। अब तुम्हें कैलकुलेट द मोलैलिटी, तुम्हें मोलैलिटी निकालना है तो पहले ही समझ जाना कि तुम्हें सब टर्म केजी में चाहिए। मोलैरिटी होता तो किस में, लीटर में चाहिए, ठीक है, तो तुम्हें चाहिए केजी में। अब sodium ion in the lake, अब तुम्हें निकालना क्या, देखो तुम्हें मोलैरिटी निकालना, मोलैलिटी निकालना है किसकी, सोडियम आयन की, जो कि किस में प्रेजेंट है, लेक में प्रेजेंट है। तो चलो देखते हैं हम मोलैलिटी क्या होता क्या है। सबसे पहले तो उसको हम शो करते हैं स्मॉल एम से, ये तो हम कब से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। अब होगा क्या, तुम्हें नंबर ऑफ मोल्स चाहिए, number of moles upon, upon, upon क्या, मास ऑफ सॉल्वेंट, वो भी किस में है, केजी में, और अगर ग्राम में लोगे तो इंटू थाउजेंड हो जाएगा ऊपर, ठीक है। अब ये बताओ नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं हम, क्या तुम्हें इधर मोल्स दिए हैं, क्या तुम्हें इधर मोल्स दिए हैं, तो मोल्स निकाल सकते हो, ठीक है। तो देखो नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं उसको हम शो करते हैं एन से। ये क्या होता है तुम्हारा given mass, given mass upon molecular mass, given mass upon molecular mass, ये पता है। अब ये देखो क्या तुम्हारे पास गिवन मास है, देखो एक बार तुम्हारे पास गिवन मास ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक। अब देखो क्या मॉलिक्यूलर मास है, नहीं है, तो क्या हुआ हम निकाल सकते हैं, ठीक है। सोडियम का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है ये बताओ, सोडियम का मॉलिक्यूलर मास होता है कितना, 23 होता है उसका मॉलिक्यूलर मास, ठीक, क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर होता है 11, 23 होता है उसका मॉलिक्यूलर मास, तो उसको मैं लिख रहा हूँ मॉलिक्यूलर मास ऑफ एन ए, ठीक है, एम एन ए लिख रहा हूँ मैं, ठीक, molecular mass of N A. अब गिवन क्या है तुम्हें, गिवन तुम्हें कितना दिया है, गिवन दिया है तुम्हें 92, 92 ग्राम, ठीक। तो बताओ मोल्स क्या आएगा, मोल्स आएगा तुम्हारा given mass 92 upon molecular mass कितना 23, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो एन की वैल्यू आएगी तुम्हारी 4, 4 मोल्स, ठीक, 4 मोल्स, ठीक है। ये तुम्हारे मोल्स आ गए, मोल्स आ गए। अब तुम्हें क्या चाहिए, मास ऑफ सॉल्वेंट चाहिए, मास ऑफ सॉल्वेंट चाहिए, उसके बाद तुम्हारा जाएगा क्या, एम आ जाएगा। चलो देखते हैं अब क्या चाहिए तुम्हें, क्या तुम्हें मास ऑफ सॉल्वेंट गिवन है कि नहीं है। ये देखो यहाँ पर पर के जी गिवन है ना तुम्हें, तो यहाँ पर रख दो एम इज इक्वल टू पूरा का पूरा गिवन है। नंबर ऑफ मोल्स हमने कितने निकाले, मोल्स ऑफ सॉल्यूट कितने निकाले हमने, मोल्स ऑफ सॉल्यूट निकाला हमने 4 अपॉन, ठीक, ये हो जाएगा तुम्हारा 1, क्योंकि पर के जी की बात है 1। तो मोलैलिटी कितनी आई तुम्हारी, मोलैलिटी आई तुम्हारी 4, 4 मोलर, 4 मोलल, मोलैलिटी कितनी आई, 4 आई तुम्हारी, समझ गए बात, ठीक। ऐसे करना है तुम्हें। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा क्या कह रहा है हमारा कि if the solubility product of copper sulphide इतना दिया है तुम्हें, ठीक, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट तुमको दिया हुआ है, calculate the maximum molarity of C U S in aqueous solution. एक एक्वस सॉल्यूशन में तुम्हें मोलैरिटी निकालना है, तो एक लॉजिकल चीज, अगर सी यू एस है और अगर वो किस में जा रहा है, एक्वस सॉल्यूशन में जाएगा, तो वो कैसे टूटेगा, ये टूटेगा C U two plus plus S, S two minus, ऐसे ही टूटेगा ये, ठीक है। ये देखो ना क्या है, द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, तो तुम्हें कितना दिया है, सी यू एस ऑलरेडी गिवन है तुम्हें, सी यू एस कितना गिवन है, six into ten to the power minus sixteen, ये गिवन है, ठीक। अब देखो डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या कहता है, डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होता है, के ए इज इक्वल टू, यह होता है ना कि कितना डिसोसिएट हुआ, ठीक है। तो कितना डिसोसिएट हुआ तुम्हारा C U two plus C U S two minus, C U two plus और एस टू माइनस, ये हुआ अपॉन, मतलब ये होगा तुम्हारा क्या प्रोडक्ट अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा रिएक्टेंट, यह जाएगा तुम्हारा reactant C U S यही होगा, यही बताता है ना कि भाई कितना टूटा, कितना टूटा, कितना डिसोसिएट हुआ, तुम्हें यही बताना ना, ठीक है। तो हमने निकाल लिया कि कितना टूटा और कितना प्रेजेंट था, ठीक है। तो वहाँ से तुम्हारा कितना जाएगा कि आयंस कितने निकले, समझ गए ना बात, ठीक। तो चलो देखो अब मैं क्या करूँ कि इसकी वैल्यू को मैं इधर लेके आऊँ तो क्या हो जाएगा, ये C U S K A is equal to क्या हो जाएगा तुम्हारा सी यू टू प्लस और ये हो जाएगा एस टू माइनस, ये हो गया। अब देखो ये वैल्यू तुमको गिवन है, देखो क्या दिया है तुम्हें, if the solubility of product, इतनी सॉल्युबिलिटी तुमको गिवन है कि जब ये इतना सॉल्युबल हो रहा है फिर इतने प्रोड्यूस करे, इससे सॉल्युबल होने के बाद ही तो ये प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। चलो तो ये सॉल्युबिलिटी तुमको गिवन है, ठीक। अब ये देखो अगर मैं इसको सी लिखता हूँ, ठीक है, तो इन सबको मैं लिख सकता हूँ कि ये सब कंसंट्रेशन है, एक्टिव कंसंट्रेशन लिख सकता हूँ मैं इन सबको, ठीक है। तो मैं क्या करूँ, इधर की वैल्यू को अगर मैं सी पुट करूँ तो क्या होगा, ये देखो ये वैल्यू तो तुमको ऑलरेडी गिवन है तो सीधे पुट कर दो। ये क्या है तुमको six into six into ten to the power minus sixteen is equal to, अब देखो अगर मैं यहाँ पे क्या करूँगा सी और सी पुट करूँगा तो ये हो जाएगा सी स्क्वायर, ये हो जाएगा सी स्क्वायर, और सी स्क्वायर क्या बता रहा है, कंसंट्रेशन। ऐसे लिख सकता हूँ इसको मैं, ऐसे लिख सकता हूँ मैं। अब क्या करूँ मैं, ऐसे लिखूंगा C is equal to under root six into ten to the power minus sixteen, लिख सकता हूँ ना मैं इसको ऐसे, ठीक। सी क्या है तुम्हारा, कंसंट्रेशन है, कंसंट्रेशन किसी टर्म में भी हो सकता है, ठीक है। तो देखो सी क्या है, सी की वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी, सी इज इक्वल टू आएगा two point four five into ten to the power minus eight. तो ये आ गया तुम्हारा कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन मतलब कि मोलैरिटी तुम्हारी आ गई। जब भी कंसंट्रेशन अगर तुम्हें गिवन है तो इन द टर्म ऑफ तुम्हें यही तो होगा ना, ठीक। 2.45 into ten to the power minus eight तुम्हारा कंसंट्रेशन मतलब मोलैरिटी तुम्हारी ये आ गई। समझ गए बात? एक बार और ध्यान से देख लो कि हुआ क्या। देखो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट तुमको ऑलरेडी गिवन था, था, ठीक। अब जब सॉल्युबल होगा तो आयंस फॉर्म में टूटेगा, तो ये जब सॉल्युबल हुआ मतलब जब सॉल्युबल हुआ ऐसे, ठीक, ये बता रहा है क्या डिसोसिएट हो गया ये, ठीक। तो एक इसकी वैल्यू तुमको गिवन थी, अब वो जब हुआ तो हमने क्या किया कि भाई ये कंसंट्रेशन है, दोनों दोनों कंसंट्रेशन है, इसका भी कुछ कंसंट्रेशन होगा, इसका भी। जब ये आपस में क्या करेंगे, जब जाएंगे तो इसको हम लिख सकते हैं ना कि दोनों का कंसंट्रेशन सी सी, फिर हो जाएगा वो सी स्क्वायर, फिर तो आगे का सॉल्यूशन तो समझ ही गए होगे, ठीक है, समझ गए बात। चलो अब दूसरा देखते हैं हम। देखो अब ये क्या है तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, calculate the mass percentage of aspirin, ठीक, calculate the mass percentage of aspirin in acetonitrile when 6.5 gram of इतना aspirin is dissolve in 450 gram of क्या, एसीटोनाइट्रिल। ठीक, तुम्हें दिया हुआ है सब कुछ। सबसे पहले तुम्हें कैलकुलेट ही क्या करना है, मास परसेंटेज। मास परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, देखो मास परसेंटेज का फॉर्मूला होता क्या है कि भाई अगर मान लो मास परसेंटेज हम एस्पिरिन की बात कर रहे हैं तो मैंने ए लिख दिया, ठीक है, तो मास ऑफ ए मतलब aspirin upon total mass of क्या, पूरा का पूरा सॉल्यूशन। ठीक, टोटल मास ऑफ तो पूरा का पूरा सॉल्यूशन। तो देखो मास ऑफ ए भी लगेगा प्लस मास ऑफ तुम्हें क्या लगेगा, तुम्हें एसीटोनाइट्रिल, तो मैं लिख रहा हूँ ए सी। समझिए बात, देखो मास ऑफ तुम्हें ए लगेगा अपॉन टोटल मास ऑफ पूरा सॉल्यूशन लगेगा। ठीक, तो चलो निकाल लेते हैं हम टोटल मास कैसे निकालते हैं हम। देखो तुम्हें मास चाहिए, मास क्या तुम्हारे पास गिवन है या नहीं है, देखो 6.5 ग्राम किसका, एस्पिरिन का, तो तुम्हारे पास 6.5 ग्राम गिवन है, तो mass, mass of aspirin, mass of aspirin तुमको कितना गिवन है, 6.5 ग्राम, 6.5 ग्राम तुम्हारे पास गिवन है। अब mass of, mass of C H three C N मतलब एसीटोनाइट्रिल, ठीक है, वो तुम्हें कितना गिवन है, 450 ग्राम, 450 ग्राम तुम्हारे पास गिवन है। ठीक, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए टोटल, हमें चाहिए टोटल, तो टोटल क्या होगा, टोटल मास कितना होगा, टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन कितना होगा भाई, ये होगा 450 ग्राम प्लस 6.5 ग्राम, ये आएगा, ये कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा तुम्हारा 456.5 ग्राम, ये आ गया, ये आ गया तुम्हारा क्या, टोटल मास आ गया, टोटल मास। अब हमें चाहिए क्या, बस फॉर्मूले में सीधे सीधे पुट कर दो, फॉर्मूले में सीधे सीधे पुट कर दो, ये क्या हो जाएगा, देखो total mass percentage of aspirin is equal to, ठीक, मास कितना गिवन है तुम्हें, मास गिवन है तुम्हें 6.5, 6.5 गिवन है, ठीक है, सीधे पुट कर दो 6.5 अपॉन कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा 456, 456.5। अब देखो निकालना क्या है तुम्हें, परसेंटेज निकालना है, तो किससे होगा, इंटू, इंटू हंड्रेड से होगा, यहाँ पे कर दो इंटू हंड्रेड, यहाँ पे भी हो जाएगा इंटू हंड्रेड, ठीक, परसेंटेज का टर्म है, सिंपल सी बात है, इंटू हंड्रेड से होगा ही होगा, ठीक है। जब इसको निकालोगे तुम तो मास परसेंटेज किसका, एस्पिरिन का, कितना आएगा तुम्हारा 1.42%, समझिए बात। तो मास परसेंटेज एस्पिरिन का कितना है, 1.42%, समझ गई है, ठीक। चलो बस तुम्हें क्या पता होना था मेन, तो तुम्हें फॉर्मूला पता भी है कि अच्छे से लिखते भी जाना, फॉर्मूले को तो अलग ही लिखते जाओ और यही कॉन्सेप्ट लगता जाएगा तुम्हारा हर जगह, ठीक है। चलो अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। देखो अब दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है तुम्हारा कि नेलॉर्फिन सिमिलर टू मॉर्फिन, ठीक, is use to combat withdrawal symptoms in, ठीक है, नारकोटिक यूजर। तो कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन वो ले लो, ठीक। अब उसके बाद देखो अब क्वेश्चन है क्या कि dose of nalorphine generally given 1.5 M G, M G.
ठीक, कैलकुलेटेड द मास, ठीक, calculate the mass of one point one point five into ten to the power three molar, molal, ठीक, मोलल दिए तुम्हें, एम स्मॉल एम दिया है, ठीक। क्या करा करो, पहले ही तुम किस पे, यूनिट्स पे पहले ही अंडरलाइन कर लिया करो, तो तुम्हें समझ में आता जाएगा, ठीक। अब तुम्हें क्या करना है, ठीक, aqueous solution required for the above dose, इतना जब मास होगा किसका, सॉल्यूशन का, ठीक है, तो तुम्हें कितनी, कितना मोलर तुम्हारा बनेगा ये निकालना है, 0.5, ठीक है, ten to the power three molar aqueous solution बना। अब तुम्हें जब इतना, जब तुम डोज लोगे तो कितना बनेगा, तुम्हें ये निकालना है कितना मोलर तुम्हें बनेगा, ठीक। तो चलो सबसे पहले क्या हमें निकालना है, मोलर ही निकालना है हमें, ठीक। तो हमें सबसे पहले चाहिए होगा इसके मोल्स, किसके, नेलोर्फिन के मोल्स, ठीक। तो देखो नेलोर मोल्स, मोल्स ऑफ क्या, नेलोर्फिन्स, नेलोर्फिन, वो क्या होगा तुम्हारा, वो होता है हमारा क्या, given mass, given mass upon molecular mass, given mass upon molecular mass होता है, ठीक है। अब बताओ गिवन मास क्या तुम्हारे पास गिवन है या नहीं है, ठीक। ये देखो गिवन मास तुम्हारे पास गिवन है, देख dose of nalorphine generally given कितना, 1.5 एम जी, ठीक, 1.5 एम जी तो लिख दो 1.5 एम जी अपॉन क्या मॉलिक्यूलर मास है तुम्हारे पास, मॉलिक्यूलर मास हाँ हम निकाल सकते हैं, ठीक है, इसको निकालो, ये हो जाएगा 19 इंटू ट्वेल्व प्लस ये हो जाएगा 21 इंटू वन प्लस ये हो जाएगा क्या, नाइट्रोजन का कितना होता है 14 प्लस ये कितना हो जाएगा तुम्हारा 3 इंटू सिक्सटीन। जब इसको कैलकुलेट करोगे तो तुम्हारा आएगा 311 ग्राम, 311 ग्राम। आप खुद सोचो यहाँ पे आएगा 311 ग्राम और ये ग्राम में है, ये एमजी में है, तो किसी एक को कन्वर्ट कर लो, ठीक, या तो फिर इसको एमजी को ग्राम में कर लो या ग्राम को एमजी में कर लो, लेकिन हम किसको करेंगे, मिलीग्राम को करेंगे ग्राम में। क्यों करेंगे, क्योंकि आगे हमें यही लगेगा, ठीक है। जब तुम मोलैलिटी का क्या लगाओगे, फॉर्मूला लगाओगे, अगर तुमने एमजी लगाया तो वहाँ पे भी कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक। तो चलो या इसको कन्वर्ट करते हैं, ये क्या आएगा तुम्हारा 1.5 point five into ten to the power minus three लिख सकता हूँ मैं इसको, और ये जाएगा 311 ग्राम, ठीक है, ये दोनों ग्राम में हो गए। क्या होता है, one M G is equal to ten to the power minus three gram होती है कि नहीं होती है, ये पढ़ा है ना, एक ग्राम में कितने एम जी होते हैं, थाउजेंड एम जी, और तो फिर 1 मिलीग्राम में कितने होंगे, ten to the power minus three gram. समझ गए बात, ठीक है। तो बस इसको जब सॉल्व करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ये, ये आएगा तुम्हारा, कितना आएगा तुम्हारा four point eight two into ten to the power minus six mole. समझ गए बात, क्या आ गए तुम्हारा, मोल्स ऑलरेडी आ गए। अब तुम्हें क्या चाहिए, मोलैलिटी क्या होता है, molality is equal to, molality is equal to क्या होता है, moles, moles of solute, moles of solute अपॉन क्या होता है, mass, mass of solvent in KG. अगर ग्राम में है तो क्या होगा, मास ऑफ सॉल्वेंट, अगर ग्राम में है तो ऊपर थाउजेंड से इंटू, ठीक। क्या तुम्हारे पास मोल्स गिवन है, देखो ये मोल्स तुमको ऑलरेडी गिवन है 1.5 point five into ten to the power three moles given है, तो सीधे सीधे वैल्यू पुट कर दो 1.5 point five into ten to the power three is equal to mass of solute, मतलब मोल्स ऑफ सॉल्यूट हमने अभी निकाले, क्या है हमारा 4.82 into ten to the power minus six mole upon mass of solvent ही तो निकालना है हमें कि कितना सॉल्वेंट हमें लगेगा, मास मतलब कितना मास ऑफ सॉल्वेंट हमें लगेगा, ठीक है। तो इसको मैं रख दे रहा हूँ एक्स इंटू थाउजेंड तो है ही है, बस इसको पुट कर दो, एक्स को इधर ले आओ, इसको इधर लेके आ जाओ, ठीक है। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 4.82 into ten to the power minus six upon ये क्या होगा तुम्हारा 1.5 into ten to the power three into thousand, ठीक है। ये होगा x is equal to, x is equal to तुम्हारा ये होगा। जब तुम एक्स की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, x is equal to 3.2 gram. तो इतने डोज के लिए तुम्हें कितना मास ऑफ सॉल्वेंट लग रहा है, ठीक है, तुम्हें लग रहा है 3.2 ग्राम, 3.2 ग्राम तुम्हें चाहिए होगा जब तुम्हें इतने डोज पे बनाना है नेलोर्फिन को। समझ गए बात, ठीक है। चलो अब दूसरा देखते हैं। देखो अब क्या कह रहा है तुम्हारा कि calculate the amount of benzoic acid, amount of benzoic acid, ठीक है, ठीक। अब देखो रिक्वायर्ड फॉर प्रिपेयरिंग कितना, 250 fifty M L of 0.15 molar, ठीक, मोलर ये एम एल में है, ये मोलर में है, ठीक है, सॉल्यूशन इन मेथनॉल, ठीक है। तो चलो हम देखते हैं, सबसे पहले हमें क्या दिया है, मोलैरिटी दी है। मोलैरिटी क्या होता है, moles, moles of solute upon volume of solution. अगर ये एम एल में है तो ऊपर थाउजेंड से इंटू, ठीक है, थाउजेंड से इंटू क्यों, एम एल में हमें दिख ही रहा है, ठीक है। पहले ही बोला था कि यूनिट पे पहले सर्कल लगा लिया करो, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट तो हम निकाल ही सकते हैं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है हमारे पास, ठीक है, इंटू थाउजेंड और मोल, मोलालिटी तो है ही, ठीक, मोलारिटी है। देखो ये क्या हो जाएगा 0.15, ये देखो मोल, हमें मोलारिटी गिवन थी, is equal to moles, moles को मैं ऐसे लिख सकता हूँ एन और किसका सॉल्यूट क्या है हमारा इधर, बेंजोइक एसिड, तो बेंजोइक एसिड, ठीक, एन बेंजोइक सीधे लिख दिया, ठीक। अब अपॉन कितना है, ये हो जाए two fifty M L into thousand, बस इसको सॉल्व करो तो क्या आएगा तुम्हारा N benzoic acid, N benzoic is equal to मैं लिख सकता हूँ इसको, देखो साइड चेंज बस करना है, ये हो जाएगा zero point one five into two fifty upon thousand, upon thousand लिख सकता हूँ मैं इसको ऐसा ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। जब इसको जब तुम सॉल्व करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा zero point zero three seven five, समझ गए? इतने मोल्स क्या है तुम्हारे प्रेजेंट हैं, मतलब इतना सॉल्यूट तुम्हारे पास प्रेजेंट है, इतने मोल्स बेंजोइक एसिड के प्रेजेंट हैं, ठीक। अब तुम्हें चाहिए क्या था, calculate the amount of benzoic acid. भाई तुम्हें अमाउंट चाहिए कि कितना लग रहा है बेंजोइक एसिड, तो तुम्हें उसका मास चाहिए, ठीक है। तो तुम्हारा मोल्स तो तुम्हारे पास आ गए, मोल्स तुम्हारे पास आ गए। अब ये क्या होता है तुम्हारा मोल्स, देखो मोल्स इज इक्वल टू क्या होता है, given mass upon molecular mass, molecular mass, ठीक है। मॉलिक्यूलर मास तो हम निकाल सकते हैं, गिवन मास हमें निकालना है, मतलब क्वेश्चन में यही पूछा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एन बेंजोइक, मतलब वाई समझ जाना किसका सॉल्यूट, किसकी बात चल रही है, मोल्स ऑफ बेंजोइक एसिड की बात चल रही है, ठीक है। गिवन मास हमें निकालना है तो एक्स रख दिया हमने। मॉलिक्यूलर मास, मॉलिक्यूलर मास कितना हो जाएगा इसका बेंजोइक एसिड का, चलो निकालो, ये हो जाएगा तुम्हारा सिक्स इंटू ट्वेल्व प्लस, ये कितने का हाइड्रोजन है टोटल सिक्स, तो six into one plus carbon फिर से ट्वेल्व प्लस कितने ऑक्सीजन है तुम्हारे पास टू इंटू सिक्सटीन, ये आएगा तुम्हारा वन ट्वेंटी टू ग्राम। कितना आएगा तुम्हारा वन ट्वेंटी टू ग्राम, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी टू ग्राम। तो बस हमें पता है, इन वैल्यू को कंपेयर करो, ये क्या हो जाएगा तुम्हारा एन, ये हो जाएगा x upon one twenty two gram is equal to, compare करो इनको, इसकी वैल्यू की जगह इसके रख दो, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री सेवन, ठीक है, zero point zero seven five भी है, मतलब तीन वैल्यू तक ले लेते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा। अब एक्स की वैल्यू निकालो, क्या आएगा, एक्स इज इक्वल टू आएगा तुम्हारा zero point zero three seven into one twenty two, समझ गए। अब इसको सॉल्व करोगे तो जब तुम्हारी वैल्यू आएगी x is equal to four point five seven gram, समझ गए। तो कितना मास प्रेजेंट है, कितना कितना अमाउंट है बेंजोइक एसिड का, फोर पॉइंट फाइव सेवन ग्राम। देखो इसमें तुम्हें मेन पता क्या होना था, पहले मोलैरिटी पता होनी थी, ठीक है। मोलैरिटी से तुम क्या निकाल सकते हो, moles of solute. Moles of solute के तुम्हें फॉर्मूले पता है, क्या होता है, given mass upon molecular mass, ठीक, given mass upon molecular mass, ये तुम्हारा मोल्स आ गया। इन दोनों को कंपेयर कर दो, कंपेयर कर दो तो कि इसकी वैल्यू इससे इक्वल हो जाएगी, ठीक है। फिर क्या, हमें गिवन मास तो निकालना था, हमने एक्सपोर्ट किया, मॉलिक्यूलर मास हमें पता था, जब सॉल्व करोगे तो आएगा तुम्हारा four point four point five seven gram, समझ गए ये, ठीक है, समझ गए नहीं अच्छे से, चलो ठीक है। अब दूसरा देखो, देखो अब ये वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the depression in the depression in freezing point of water observe for the same amount of acetic acid, trichloroacetic acid, trifluoroacetic acid, ठीक है, ट्राइक्लोरो ट्राइफ्लोरो एसिटिक एसिड, ठीक है, इन सब के लिए हमें बताना। अब in the order given explain briefly, भाई तुम्हें ये बताना है कि the depression in freezing point किसके लिए ज़्यादा या कम होगा इन ऑर्डर में। चलो अच्छा एक बार देख लेते हैं क्या होता है। डेल टी एफ यही होता है freezing point, depression in freezing point is equal to होता है आई के एफ एम के, ये हमें पता है। आई क्या होता है कि भाई जितने ज़्यादा आयंस बनेंगे, कितने ions present, present in solution, यही शो करता है आई, वही आफ्टर डिसोसिएशन बिफोर डिसोसिएशन, ठीक है, वही वाला कॉन्सेप्ट वंट हॉफ फैक्टर, ठीक है, आगे आएगा हमारा, वो भी लगाते हैं हम। देखो I is equal to ion present in solution, मतलब कि हम ये बोल सकते हैं ना कि जो डेल टी एफ है, मतलब डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, उतना ज़्यादा होगा जितने आयन प्रेजेंट होंगे सॉल्यूशन के अंदर, आयन प्रेजेंट इन सॉल्यूशन, ये बोल सकते हैं, ठीक है। चलो इसको ही, इसी लॉजिक को लेके हम आगे चलते चलते हैं, ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट को लेके। चलो अब देखो, पहला है तुम्हारा एसिटिक एसिड, वो क्या होता है तुम्हारा C H three C O O H, ठीक। दूसरा क्या है तुम्हारा, दूसरा है तुम्हारा ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड। ट्राइक्लोरो में कुछ नहीं है, एच की जगह पे सी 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 एल थ्री लगा दो, सी ओ ओ एच। ट्राइफ्लोरो में क्या हो जाएगा, C F three C O O H, ठीक है। हमें पता है ये वीक एसिड है, वीक एसिड है तो ये इतने आयंस देगा नहीं, इतना डिसोसिएट ये होगा नहीं। उसके बाद ये जो उससे थोड़ा ज़्यादा एसिडिक है, ये सबसे ज़्यादा एसिडिक है। अब क्यों है, ये देखो सब तो एक ही टाइप के हैं, सब एसिडिक एसिड है, बस फ्लोरो क्लोरो लग गया तो ये क्यों है, चलो वो देखते हैं। देखो कार्बन के साथ यहाँ पर क्या है, फ्लोरीन जुड़ा है, फ्लोरीन जुड़ा है, ठीक है, और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ और यहाँ पे ये एच, ठीक। अब एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं हम एसिटिक एसिड का। ये है हमारा सी एच थ्री, ये एच, यहाँ पर भी एच, यहाँ पर भी एच, और ये है सी ओ और ये एच, ऐसा है, ठीक है। अब देखो जब ये एच जाएगा, जब ये एच जाएगा यहाँ से बाहर, ठीक है, ये बनाएगा पॉजिटिव, ठीक है, ये बनाएगा पॉजिटिव, ये बनाएगा नेगेटिव। तो क्या होगा, देखो ये सब तो इससे इलेक्ट्रॉन खींच ही रहे होंगे, किससे इलेक्ट्रॉन खींच रहे होंगे, ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, कौन, फ्लोरीन, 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 क्योंकि फ्लोरीन क्या है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसके ऊपर बन जाएगा क्या, कार्बोकैटायन पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, कार्बोकैटायन पॉजिटिव चार्ज, जिसको मेंटेन कौन कर रहा है, तुम्हारा फ्लोरीन मेंटेन कर रहा है। तो इसका कहने का मतलब क्या है, तू तो भाई दे दे जितने हाइड्रोजन है तेरे पास दे दे, कोई बात नहीं, हम तो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, हम खींचते जाएंगे और तुम्हें स्टेबल करते जाएंगे, ठीक है। ये वाला पूरा स्टेबल कौन कर रहा है, ये तुम्हारा पूरा का पूरा स्टेबल कर रहा है फ्लोरीन, जो यहाँ पे प्रेजेंट है, जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिव है। वो क्या करेगा, इसके पास आएगा एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, ठीक है, और फ्लोरीन तो चाहता ही है कि भाई किसी के पास इलेक्ट्रॉन ना जाए और हम एक्सेप्ट करके हम स्टेबल हो जाएं, ठीक है। क्या होगा, अभी तो ये बॉन्डेड है, लेकिन ये सब के सब क्या करेंगे, अपने साइड पे इलेक्ट्रॉन खींचेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से, इसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, और इस पॉजिटिव को फुलफिल कौन करेगा, ये जो नेगेटिव आया, समझ गए बात, ठीक। कौन फुलफिल करेगा, जो नेगेटिव आ रहा है। तो या ये जो कंपाउंड है ये कैसा प्रेजेंट होना चाहेगा, ये हमेशा प्रेजेंट होना चाहेगा C F three C O O minus plus H plus में, जब ये ऐसा प्रेजेंट होना चाहेगा तो ये हमेशा ये भी चाहेगा कि ये हमेशा डिसोसिएट ही रहे। अब दूसरे साइड इधर की बात करो, जहां पे जब ये हाइड्रोजन जाएगा, कौन सा हाइड्रोजन, जब ये जाएगा, ठीक है, ये बनाएगा क्या, एच, ये एच, ये H, C double bond O और ये ओ माइनस, यही बनेगा। अब इनको स्टेबल करने के लिए कोई है ही नहीं ना, इलेक्ट्रॉन कोई खींच रहा है, ठीक है। यहाँ पर हाइड्रोजन क्या है, हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ये तो इलेक्ट्रोनेगेटिव है ही नहीं, ठीक है, सिर्फ ऑक्सीजन है इधर। अब क्या होगा, यहाँ पे ये जो है ये स्टेबल ज़्यादा फॉर्म में रह नहीं पाएगा, समझ गए बात। देखो स्टेबल का मतलब ये है कि ये इस फॉर्म में रहना पसंद नहीं करेगा, ये किस फॉर्म में रहना पसंद करेगा, ये पसंद करेगा C S three C O O H, जो कि इसका क्या है, ये स्टेबल फॉर्म है, समझ गए बात। तो और हमें पता है कि जो एसिटिक एसिड है वो पार्शियली डिसोसिएट होता है, समझ गए, पार्शियली मतलब ये आधे आयन देगा, आधे आधा डिसोसिएट होगा और आधे कंपाउंड में ही प्रेजेंट रहेगा। इन्हीं टाइप के इसको वो क्या बोलते हैं हम, इसलिए एसिटिक एसिड को हम बोलते हैं वीक एसिड, समझ गए। तो ये इसका स्टेबल फॉर्म हो गया। अब खुद सोचो, आयन कौन ज़्यादा देगा, फ्लोरो ज़्यादा देगा कि एसिटिक एसिड ज़्यादा देगा? आयन मतलब कौन ज़्यादा डिसोसिएट होगा, डिसोसिएट होगा हमारा फ्लोरो, ठीक है। तो फ्लोरो, उसके बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, उस पर चलते चलो फ्लोरो, उसके बाद आएगा तुम्हारा क्लोरो, फिर आएगा तुम्हारा एसिटिक एसिड, ठीक है। तो वैल्यू किसकी ज़्यादा होगी फ्रीजिंग पॉइंट की, देखो डेल टी एफ किस पर डिपेंड करता है, आई पे। आई क्या है, जितना ज़्यादा कोई डिसोसिएट हो रहा है, ठीक है, जितना ज़्यादा कोई डिसोसिएट हो रहा है, और डिसोसिएट हो कौन रहा है, पहले तो हो रहा है तुम्हारा फ्लोरो, ठीक है, फ्लोरो, उसके बाद कौन हो रहा है तुम्हारा क्लोरो, फिर हो रहा है तुम्हारा नॉर्मल एसिटिक एसिड, ठीक है। तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्या ऑर्डर, ऑर्डर क्या हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है, ऑर्डर हो जाएगा तुम्हारा ये, समझ गए बात। चलो एक बार अच्छे से लिख लेते हैं इसको। देखो ऑर्डर क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा तुम्हारा ट्राई फ्लोरो एसिटिक एसिड, उसके बाद किसकी वैल्यू ज्यादा होगी, ट्राई क्लोरो एसिटिक एसिड, उसके बाद किसकी होगी, उसके बाद होगी तुम्हारी एसिटिक एसिड की, ठीक है। तो जब जब तुम क्या जाओगे, जब तुम इस साइड आओगे, इस साइड आओगे तो जो डेल टी एफ की वैल्यू है वो भी बढ़ती जाएगी। क्यों बढ़ती जाएगी, क्योंकि इनका आई ज़्यादा, आई मतलब कि डिसोसिएशन ज़्यादा है, डिसोसिएशन मतलब कि ये इतने आयन सॉल्यूशन के अंदर जल्दी दे रहा है, समझ गए बात, ठीक है। तो आंसर ये होगा, समझ गए। चलो ठीक है, देखो अब क्या है तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन की calculate the depression in freezing point, ठीक है। तो तुम्हें क्या कैलकुलेट करना है, depression in freezing point, T F निकालना है, ठीक। ऑफ वाटर व्हेन इतने ग्राम ऑफ इसमें इज एडेड टू इतने ग्राम ऑफ वाटर, ठीक है भैया, क्या है वाटर को, ठीक है, इतने ग्राम किस में ऐड करा है, इसमें 250 ग्राम ऑफ वाटर में ऐड करा है, ठीक। तुम्हें फॉर्मूला गिवन है। अब के ए तुमको गिवन है, के एफ तुमको गिवन है, ठीक है, मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट भी गिवन है, डिसोसिएशन कांस्टेंट भी तुम्हें गिवन है। तो अब तुम्हें निकालना क्या है, टी एफ तुम्हें निकालना है। टी एफ की वैल्यू हमें पता है, टी एफ क्या होता है, T F is equal to I K F M होता है, ये हमें पता है। ठीक है, हमें ये सब चाहिए। क्या हमारे पास के एफ है? हाँ हमारे पास के एफ है। एम है, एम क्या है तुम्हारा, मोलालिटी। ठीक है, एम है नहीं है, आई है, आई भी नहीं है। तो बस चलो सब निकालना पड़ेगा हमें। चलो हम निकालते हैं। ये क्या होता है, सबसे पहले हम निकालते हैं molality. M is equal to क्या होगा तुम्हारा, एम इज इक्वल टू होगा number moles of solute upon mass of solvent into thousand. Thousand कब, जब ये होगा किसमें, ग्राम में। समझ गए बात। तो चलो निकालते हैं। एम इज इक्वल टू क्या आएगा, M is equal to moles of solute है क्या तुम्हारे पास, ठीक है। देखो मोल्स ऑफ सॉल्यूट हम निकाल सकते हैं। मोल्स क्या होते हैं, मोल्स होते हैं तुम्हारे given, given mass upon molecular mass, यही होता है given mass upon molecular mass. ठीक है, गिवन हमको दिया है, कितना दिया है, टेन ग्राम अपॉन मॉलिक्यूलर मास हम निकाल सकते हैं उसका। ठीक है, तो निकालते हैं। ये कितना आएगा तुम्हारा मॉलिक्यूलर मास, देखो ये हो जाएगा twelve plus three plus twelve plus two plus, फिर से ट्वेल्व आ गया, ये देखो ट्वेल्व प्लस ये कितने हैं वन प्लस सी एल का कितना होता है thirty five point five plus, फिर से कार्बन ट्वेल्व प्लस कितने ऑक्सीजन है दो, तो सीधे टू इंटू सिक्सटीन कर दिया प्लस वन। ठीक है, सीधे सीधे भी लिख सकते थे कि कार्बन कितने हैं तुम्हारे, एक दो तीन चार। ठीक है, तो ये क्या जाएगा ट्वेल्व इंटू फोर हो जाएगा प्लस, ठीक, बाकी के हाइड्रोजन गिन लो, तीन दो पाँच छः सात, तो ये सेवन प्लस, ठीक, बाकी के कार्बन हो गए हमारे और बचा chlorine thirty five point five into two into sixteen. ठीक, ऐसे भी निकाल सकते थे। ठीक, जब इसको तब तुम कैलकुलेट करोगे कितना आएगा one twenty two point five, one twenty two point five. ठीक है, तो मॉलिक्यूलर मास कितना आएगा तुम्हारा वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, यहाँ पर रख दो वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव ग्राम। ठीक है, अब क्या जब तुम इसको कैलकुलेट करोगे, ठीक है, जब तुम इसको कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा जीरो पॉइंट जीरो एट वन, समझ गए, क्या आएगा तुम्हारा जीरो पॉइंट जीरो एट वन। ठीक, तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट तुम्हारे आ गए, मोल्स ऑफ सॉल्यूट तुम्हारे आ गए। ठीक, तो बस रख दो यहाँ पे, रख दो zero point zero eight one upon क्या मास ऑफ सॉल्वेंट है तुम्हारे पास, ठीक, मास ऑफ सॉल्वेंट है क्या तुम्हारे पास, देखो ये इज एडेड कितने two fifty gram of water, two fifty gram water क्या होगा, सॉल्वेंट ही होगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा टू फिफ्टी ग्राम, अब ये ग्राम में तो इंटू थाउजेंड इंटू थाउजेंड। ठीक है, तो इस यहाँ से मोलरिटी कितनी आई तुम्हारी, मोललिटी आई तुम्हारी जीरो पॉइंट थ्री टू सिक्स, समझ गए बात, जीरो पॉइंट थ्री टू सिक्स ये आ गई तुम्हारी मोललिटी। चलो एक टाइम तो आ गई, के एफ गिवन है, आई चाहिए। अब आई कैसे निकालोगे, चलो वो देखते हैं आई कैसे निकालेंगे, ठीक है। अब क्या होगा, तुम्हें क्या निकालना है, आई निकालना है। आई के लिए तुम्हें चाहिए अल्फा, अल्फा के लिए तुम्हें चाहिए के ए, मतलब क्या, डिसोसिएशन कांस्टेंट, ठीक। तो देखो ये हमारे पास दिया है, क्या दिया तुम्हें, C H three, C H three, C H two, C H, C L, C O O H, ये तुमको गिवन है। जब ये डिसोसिएट होगा तो क्या क्या देगा, ये देगा तुम्हें क्या क्या, ये देगा तुम्हें C H three, C H two, C H, C L, C O O minus plus H plus, यही देगा तुम्हें, ठीक है। अब मैं क्या करूं, अगर मैं तुमसे पूछूं कि इनिशियल टाइम पे, इनिशियल टाइम पे इनका कंसंट्रेशन क्या क्या होगा, देखो अगर time is equal to zero हो, मतलब जब रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं करी गई हो, तो ये वाला कंसंट्रेशन तो बहुत ज़्यादा होगा। मान लिया कि ये सी है और ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो होंगे, मतलब एच प्लस भी नहीं होगा, जब ये वाला मॉलिक्यूल भी नहीं होगा, ठीक। उसके बाद अगर मैं तुमसे पूछूं T is equal to time T पे, मतलब जब इक्वेशन चल रही होती है या एकदम इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाती है, तो क्या होगा, मान लो सी में से कुछ पार्टिकल निकल गए, सी अल्फा पार्टिकल निकल गए, यही होगा, टूटेगा, हमने मान लिया टूटा तो कंसंट्रेशन अल्फा, समझ गए, ये इतने पार्टिकल टूट गए, किसमें से, कंसंट्रेशन में। तो कितने पार्टिकल टूटे, कौन से पार्टिकल टूटे, यहाँ पे जाएगा सी अल्फा, यहाँ पे जाएगा सी अल्फा। नहीं समझे, देखो क्या हुआ, कंसंट्रेशन जब जीरो था, मतलब जब तुम्हारा टाइम जीरो था तो कंसंट्रेशन जीरो जीरो थे। अब क्या हुआ कि कुछ पार्टिकल टूट गए, कुछ ही पार्टिकल टूटे, मतलब सी अल्फा पार्टिकल इसमें से निकल गए, कुछ जब ये स्टार्ट हुआ टूटना तो सी अल्फा पार्टिकल इसमें से निकल गए। अब तो पार्टिकल निकले कितने, सी अल्फा ही तो निकले। मान लो कि हंड्रेड ये गिवन है, हंड्रेड तुम्हारा था जीरो जीरो। अब मैं तुमसे पूछूं कि एट आधा घंटे बाद क्या हुआ, यहाँ से पचास निकल गए, ठीक, पचास निकल गए तो पचास पचास ही तो आएगा, इधर से अगर मैंने फिफ्टी निकल गए तो कितने टूटे, फिफ्टी ये टूटे, फिफ्टी ये बने होंगे, समझ गए बात, ठीक। तो चलो अब, अब क्या होगा, अब मैं तुमसे पूछूं कि डिसोसिएशन कितना हुआ, मतलब डिसोसिएशन मतलब के ए, तो तुम क्या कहोगे हमसे, तुम ये कहोगे कि जितना प्रोडक्ट है अपॉन, अगर मैं क्या कर दूं, जितना प्रोडक्ट है सी अल्फा और ये सी अल्फा, ठीक है, टूटने के बाद, क्योंकि यहाँ पे तो क्या होगा ही नहीं ना, यहाँ पे डिसोसिएशन नहीं हुआ, क्या होगा जब टूट जाएंगे उसके बाद, आफ्टर डिसोसिएशन होगा, ठीक है। तो के ए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा ये प्रोडक्ट अपॉन क्या, concentration, concentration C minus C alpha, ठीक, सी माइनस सी अल्फा। अब ये क्या आएगा, K A is equal to, इसको मैं लिख दूं क्या आएगा ये C square alpha square upon, इसमें से सी कॉमन ले लूँ तो क्या हो जाएगा वन माइनस अल्फा, सी से सी कैंसिल, सी से सी कैंसिल, तो ये क्या आ जाएगा तुम्हारा K A, K A is equal to हो जाएगा तुम्हारा alpha square C alpha square upon one minus alpha. ठीक, अब एक बात ध्यान से सुनो, ये है तुम्हारा क्या वीक एसिड, ये है तुम्हारा क्या वीक एसिड। तो जो चीज़ें टूटी मतलब जो डिसोसिएट आयन हुए वो भी बहुत कम होंगे, ठीक है, वो भी बहुत कम होंगे। मतलब कि देखो क्या होगा कि जो अल्फा जो टूट के निकले हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम होंगे किससे, वन से, ठीक है, इसलिए हम इसको कर देते हैं नेग्लेक्ट, इसलिए हम इसको कर देते हैं नेग्लेक्ट, ठीक है। तो तुम्हारी टर्म क्या आ जाएगी, ये हो जाएगा तुम्हारा K A is equal to, इसको तो हमने नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा सी अल्फा स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ से अल्फा की वैल्यू निकालो तो क्या आएगा, alpha is equal to K A upon C under root. समझ गए बात, ये आई तुम्हारी value alpha is equal to under root K A upon C, समझ गया ना ये बात, ठीक। तो चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। हमारे पास के ए है क्या, के ए हमारे पास गिवन है, ठीक, सी है क्या, हमने सी अभी निकाला मोलैलिटी, ठीक, बस वैल्यू को पुट कर दो, चलो देखते हैं, ठीक है। चलो अब वैल्यू पुट करो, क्या आएगा तुम्हारा alpha is equal to under root, ये क्या है के ए कितना है तुम्हारा one point four into ten to the power minus three upon concentration कितना आया था तुम्हारा, ये आया था zero point three two six इतना आया था। अब इधर से जब तुम अल्फा सॉल्व करोगे, अल्फा इज इक्वल टू कितना आएगा, ये देखो ये zero, zero point three two six, ठीक है, तो ये वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी zero point zero six five, समझ गए। अल्फा कितना आएगा तुम्हारा zero point zero six five, बस अल्फा आ गया। अब हमें चाहिए क्या, आखिरी में बस आई चाहिए, आई से हम अल्फा निकाल सकते हैं। अब देखो वो कैसे निकाल सकते हैं। आई होता क्या है, आई होता तुम्हारा वांट हॉफ फैक्टर, तो आई इज इक्वल टू क्या होता है, आई इज इक्वल टू, ठीक है, number of solute particle in solution after dissociation या फिर एसोसिएशन और एसोसिएशन, समझ गए, upon, upon number of same solute particle, बस वो होगा बिफोर, बिफोर डिसोसिएशन या फिर एसोसिएशन। मतलब इसका मतलब क्या है, आई क्या होता है, आई होता है कि जितने पार्टिकल तुम्हारे टूट गए वो उसके अपॉन में जब इनिशियल कंसंट्रेशन था, मतलब कि जब तुम्हारे पार्टिकल टूटे ही नहीं थे या जुड़े नहीं थे, ठीक है, वो वाला पार्टिकल, तो आई तुम्हारा ऐसे निकलता है। तो आई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा तुम बताओ, ठीक, जब तुम्हारे टूट गए, ठीक है, तो टूट गए की वैल्यू क्या आएगी, देखो वो सॉल्यूट जहां पर तुम्हारा क्या आफ्टर डिसोसिएशन, मतलब ये डिसोसिएशन हो गया ना, तो कितना आएगा सी माइनस सी अल्फा, ये वाला आएगा, ठीक, क्योंकि ये टूटने के बाद का C minus C alpha plus C alpha plus C alpha, यही आएगा, ठीक है, टोटल आ गया ना ये टोटल अपॉन, और ने, उसने क्या बोला है बिफोर डिसोसिएशन या एसोसिएशन, बिफोर का क्या आएगा, बिफोर जब कंसंट्रेशन तुम्हारा क्या हो सी हो, ठीक है, कंसंट्रेशन सब सिर्फ जीरो। अब देखो ये होगा तुम्हारा बिफोर का, जब टाइम जीरो था, जब टूटना स्टार्ट ही हो रहा था, तो ये हो जाएगा सी प्लस ये जीरो, ये जीरो, लिखना जरूरत ही नहीं, लिखने की जरूरत नहीं, क्या होगा C minus alpha, C alpha cancel, बचा क्या, ये बचेगा I is equal to C plus C alpha upon C, ठीक है। यहाँ से कॉमन ले लो सी, तो क्या जाएगा one plus alpha upon C, C से सी कैंसिल, बचा वन प्लस अल्फा। तो आई की वैल्यू क्या आई तुम्हारी, आई इज इक्वल टू आ गया तुम्हारा वन प्लस अल्फा, ठीक। अब क्या अल्फा तुम निकाल, आई निकाल सकते हो। आई क्या था तुम्हारा, अल्फा कितना था तुम्हारा, देखो आई इज इक्वल टू हो जाएगा, आई इज इक्वल टू क्या होगा one plus zero point zero six five, zero point zero six five, बस आ गया तुम्हारा सब कुछ। अब सीधे पुट कर दो, ये हो जाएगा आई इज इक्वल टू कितना आएगा तुम्हारा वन पॉइंट, देखो वन पॉइंट जीरो सिक्स फाइव, बस पूरी वैल्यू आ गई है अब तुम्हारे पास। देखो आई तुम्हारे पास आ चुका है, ठीक है, और क्या चाहिए, के एफ तुम्हारे पास है और मोलालिटी हमने निकाल ली थी। बस अब इसको इस फॉर्मूले में पुट कर दो और तुम जंग जीत गए, ठीक। तो चलो अब देखो T F is equal to क्या हो जाएगा, T F is equal to I मतलब one point zero six five into K F तुमको कितना दिया है वन पॉइंट एट सिक्स, ये देखो ये है तुम्हें के एफ इंटू मोलालिटी कितनी निकाली थी तुमने zero point zero point three two six, ठीक है। अब इधर से जब तुम टी एफ की वैल्यू सॉल्व करोगे, ठीक है, ये तो यहाँ से निकला था ना अपना, ठीक, ये आएगा zero point six four seven degree, ठीक, कितना आएगा तुम्हारा ये zero point six four seven आएगा, समझ गए बात। तो देखो इतना सब सॉल्व करने के बाद हमें क्या क्या लगा एक बार वो देख लेते हैं, ठीक है। ये आ गया तुम्हारा, इतना तो समझ गए थे, ठीक। चलो वो देख लेते लगा क्या क्या। हमें मोलैलिटी लगी, पहले तो हमें लगा था del T F is equal to क्या आई के एफ एम, मोलैलिटी हमें पता था तो हमने उससे निकाला। आई कैसे निकाला हमने वन प्लस अल्फा से, अल्फा कैसे निकाला था हमने under root K A upon C से, ठीक है। के ए कैसे निकाला था हमने, के ए निकाला था हमने कितने डिसोसिएट हुए, मतलब product side C alpha C alpha याद करो, अपॉन टोटल कंसंट्रेशन कितना प्रेजेंट है वो सी, यही था ना बिफोर डिसोसिएशन और था ये, ऐसे निकाला था हमने, ठीक। यहाँ पे क्या था सी, सी बस था कि सी माइनस अल्फा ऐसा था, यही था ना, ठीक। हमने ऐसे निकाला, बस रिलेट करते चलो, तुम्हें इतना सब मेन बस पता होना चाहिए, बाकी तो तुम पूरा कर लोगे, ठीक है। बस ये पता होना था तुम्हें, ठीक, समझ गए बात। चलो ठीक है, देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा वो देखते हैं हम, ठीक है। क्या कह रहा है कि 19.5 ग्राम ऑफ कितना दिया है तुम्हें फ्लोरो एसिटिक एसिड तुम्हें गिवन है, ठीक, is dissolve in 500 gram of water, ठीक। The depression in freezing point of water absorb observe कितना वन सेल वन डिग्री सेल्सियस, ठीक। अब कैलकुलेट तुम्हें क्या करना है वो देखते हैं हम। कैलकुलेट हमें वॉन्ट हॉफ फैक्टर निकालना है, वो होता है आई, ठीक। हमें एंड डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है, वो क्या होता है, वो होता है के ए, जो कि हमें पिछले किसमें क्वेश्चन में पूरे के पूरे दोनों गिवन थे, ठीक। के एफ फॉर तुम्हें के एफ तुमको गिवन है, ठीक। फॉर वाटर कितना दिया तुम्हें वन पॉइंट एट सिक्स के, मतलब केल्विन के जी मोल इनवर्स। तो ठीक है, अब हम निकाल लेते हैं इससे। हमें क्या फॉर्मूला पता है, del T F is equal to क्या होता है आई के एफ एम, यही होता है ना आई के एफ एम, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास क्या क्या है, हमारे पास के एफ तो है, मोलैलिटी हम निकाल सकते हैं के, और डेल टी एफ भी हमारे पास है। डेल टी एफ कितना दिया तुम्हें, 1 डिग्री सेल्सियस तुम्हें दिया है, ठीक। तो जब हमारे पास ये है, हम के ये निकाल लेंगे तो आई की वैल्यू आ जाएगी, हम मोलैलिटी निकाल लेंगे तो के एफ भी है, एम भी है, तो आई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो चलो हम वैल्यू पुट करते हैं। पहले निकालते हैं हम क्या, मोलैलिटी। मोलैलिटी होती क्या है, देखो मोलैलिटी क्या होती है, एम सीधे देखो आप, moles of solute, moles of solute कैसे निकालोगे आप, मोल्स ऑफ सॉल्यूट वो कैसे निकालोगे, वो निकालोगे given mass upon molecular mass, ठीक है। अब बताओ गिवन कितना दिया है तुम्हें, गिवन तुम्हें दिया है nineteen point, nineteen point five gram upon molecular mass कैसे निकालोगे, वो निकालोगे तुम, देखो यहाँ पे कितने कार्बन है, एक दो, ठीक है, तो टू इंटू ट्वेल्व प्लस, समझ गए ना, ये तो, ये तो बहुत सिंपल है। अब इसके बाद कितने हाइड्रोजन है, 3 हाइड्रोजन है, प्लस थ्री प्लस फ्लोरीन कितने हैं, फ्लोरीन एक है, 19 मास प्लस और two into two into sixteen, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा ऑलमोस्ट 78, ठीक, 78 ग्राम, ठीक। तो ये हो जाएगा 78 ग्राम, ठीक, ये होगा तुम्हारा एन, ठीक है। जब तुम इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, तो एन की वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी, वो आएगी 0.25 ग्राम। तो ये आ गया तुम्हारे मोल्स, ठीक है। तो चलो अब मोलरिटी निकालते हैं। मोलरिटी क्या होता है, small M is equal to moles of solute, moles of solute ये है, कितना है तुम्हारे 0.25, 0.25 रख दो, अपॉन, अपॉन क्या लगेगा अब, मास ऑफ सॉल्वेंट, ठीक। मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दिया तुम्हें, 500 में डिजोल्व इन 500 ग्राम, ठीक है, 500 ग्राम। अब ये ग्राम में है तो इंटू ऊपर 1000 से, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, एम की वैल्यू आएगी एम इज इक्वल टू आएगा 0.50 एम, कितने, 0.50 मोलर आ गया तुम्हारा। बस अब देखो ये तो तुम्हारे पास है, ये तुमने निकाल लिया। अब इससे हम क्या निकाल सकते हैं, हम आई की वैल्यू निकाल सकते हैं। चलो देखो कैसे निकाल सकते हैं वो देखते हैं, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे तुम क्या करो, आई की वैल्यू निकालो तो आई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा डेल टी एफ, ठीक, अपॉन के एफ इंटू एम, ये हो जाएगा ना, ये हो जाएगा। अब इधर वैल्यू पुट करो तो आई इक्वल क्या आएगा, I is equal to del T F कितना दिया है तुम्हें, देखो ये 1 डिग्री सेल्सियस दिया है ना तुम्हें, डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट, यही होता है डेल टी एफ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 1 अपॉन के एफ की वैल्यू कितनी दी है तुम्हें, गिवन है, हाँ गिवन है 1.86, रख दो यहाँ पे 1.86 इंटू, अब उसके बाद एम तुम्हें दिया है क्या, एम अपने अभी निकाला था कितना आया था 0.50, यहाँ पे रख दो 0.50, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो आई इज इक्वल टू कितना आएगा तुम्हारा 1.07, समझ गए, 1.07 ये आ गया तुम्हारा आई, ठीक है। देखो आई की वैल्यू हमने निकाल ली, आई की वैल्यू हमने निकाली तो द वांट हॉफ फैक्टर वाला हमारा ये इधर खत्म। अब हमें मेन चाहिए डिसोसिएशन कांस्टेंट, ठीक, अब हमको क्या चाहिए, डिसोसिएशन कांस्टेंट। वो कैसे निकालेंगे हम, याद करो डिसोसिएशन मतलब हमें क्या चाहिए, के ए चाहिए। के ए कैसे निकालते थे हम, पहले हमें फिर से क्या चाहिए होगा, अल्फा चाहिए होगा। अल्फा याद आ रहा है, अल्फा के तुम वैसे ही निकालोगे ना, ठीक। तो चलो अब हम के निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, ठीक है। आई की वैल्यू कैसे आती है, देखो ये क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा फिर से वीक एसिड है, ठीक, वीक एसिड है कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है। देखो अब क्या होगा तुम्हारा, यहाँ पे होगा क्या, ये एसिटिक एसिड क्या होता है तुम्हारा, वीक एसिड होता है ना। देखो यहाँ पे क्या होगा, सी एच टू, ठीक, एफ सी ओ ओ एच, जब ये डिसोसिएट होगा तो ये किस फॉर्म में डिसोसिएट होगा, सी ए होगा C H two F C O O minus plus H plus, ऐसे ही होगा, ठीक है। इनिशियल कंसंट्रेशन इसका जीरो जीरो होगा जब टाइम जीरो होगा, ठीक है, तो जब जब चालू होगा, ठीक। अब एट टाइम टी की बात करें, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, सी में से कुछ पार्टिकल्स निकल जाएंगे इसके, मतलब कुछ डिसोसिएट हो जाएगा, ठीक है। तो कितना डिसोसिएट हुआ, कितने पार्टिकल निकले, सी अल्फा सी अल्फा निकले, यही पढ़ा था हमने। और वॉन्ट हॉफ फैक्टर क्या कहता था कि सम किसका, जितने भी सॉल्यूट आफ्टर डिसोसिएशन प्रेजेंट है वही, ठीक है। तो वो तो मैं सीधे सीधे बता सकता हूँ, लेकिन फिर से बता रहा हूँ एक बार। देखो C minus C alpha plus C alpha plus C alpha, यही होता था I is equal to upon upon ये क्या हो जाएगा, इनिशियली कितने प्रेजेंट थे, सिर्फ सी प्रेजेंट था, यही था, सिर्फ सी प्रेजेंट था, ठीक है। तो बस रख दो आई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा तुम्हारा, C alpha C alpha cancel, ठीक है, सी कॉमन ले लो, सी वन प्लस अल्फा, ठीक है, अपॉन सी, सी से सी कैंसिल, तो क्या बचा तुम्हारा, आई इज इक्वल टू बचा वन प्लस अल्फा। बस अब तुम्हारे पास आई की वैल्यू है, अल्फा की वैल्यू निकालो, चलो ठीक है। आई की वैल्यू कितनी आई थी अपनी, वन पॉइंट जीरो सेवन माइनस, जब इसको इधर लेके आओगे तो क्या हो जाएगा, जब इसको इधर लेके जाओगे तो क्या हो जाएगा, आई माइनस वन, ठीक है, इज इक्वल टू अल्फा। तो ये कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा zero point zero seven is equal to alpha, ये आ गया तुम्हारा अल्फा। अब अपन किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, के ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब वो कैसे निकाल सकते हैं वो भी देखो, चलो होता क्या है, के ए की वैल्यू क्या होती है, के ए इज इक्वल टू होता क्या है, C alpha square upon one minus C alpha. तो बस हमारे पास सी की वैल्यू है, सी की वैल्यू कितनी है हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव जीरो, मोलालिटी निकाली थी हमने, अल्फा हमने अभी निकाला है, ठीक है। तो बस सीधे सीधे वैल्यू पुट कर दो, के ए की वैल्यू क्या आएगी देखो, K A is equal to C कितना है तुम्हारा जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ठीक, इंटू अल्फा, अल्फा कितना है तुम्हारा जीरो पॉइंट जीरो सेवन का होल स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा one minus zero point zero seven, ठीक है। अब इधर से जब तुम के ए की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, K A is equal to आएगा zero point zero zero three, ठीक, के की वैल्यू कितनी आई तुम्हारी, 0.003, समझ गए। आई की वैल्यू हमारी कितनी आई थी, 1.07, और के की वैल्यू आई 0.003, समझ गए बात, ठीक है। तो इतना डिसोसिएट हो रहा है और वांट हॉफ फैक्टर कितना है उसका, 1.07, समझ गए बात, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन हमारा 33 हो गया, ठीक, 33 हमारा खत्म। चलो अब दूसरा देखते हैं। देखो 34 तक क्या कह रहा है कि वेपर प्रेशर ऑफ वाटर इतना 293 केल्विन पे तुम्हें इतना गिवन है, ठीक, एम एम एच जी में। उसके बाद calculate the vapour pressure of water, ठीक, एट इतने केल्विन पे, और तुम्हें कितना दिया, when 25 gram of glucose dissolve in 250 gram of water, ठीक है। अब एक तो तुम्हें क्या दिया है, सिर्फ वाटर का, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि हमें प्योर वेपर प्रेशर गिवन है, ठीक। प्योर वेपर प्रेशर हम लिख सकते हैं P naught is equal to हमें कितना है, 17.535 गिवन है, ठीक है। अब calculate the vapour pressure of water कित पे, इतने, जब इतना डिजॉल्व है ग्लूकोज किसमें, 250 ग्राम ऑफ वाटर में, ठीक, मतलब 450 ग्राम ऑफ वाटर में, ठीक। तो अब हमें निकालेंगे कैसे, हमें पता है क्या होता है, P is equal to P naught, ठीक, एक्स ए, अगर ए की बात चल रही तो ए, ठीक, ये होता है। अब हमको क्या चाहिए, सबसे पहले हमें निकालना है भाई मोल फ्रैक्शन ए का। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, अब देखो एक्स ए क्या होता है, X A mole fraction of component A, मतलब सॉल्वेंट की बात चल रही है ये, ठीक है। एक्स ए क्या होगा, ये, ये होगा तुम्हारा N A upon N A plus N B, यही होता है। और हम पढ़ते आए हैं मोल क्या होता है भाई, given weight upon molecular weight किसका, ए का, अपॉन फिर से गिवन वेट ए का अपॉन मॉलिक्यूलर वेट ए का प्लस, अब ये एन बी है तो क्या हो जाएगा, गिवन वेट बी का अपॉन मॉलिक्यूलर वेट बी का, ठीक। तो बस सिंपल सी बात, तुम्हें मोल निकालना है। अब बी क्या है इधर, बी है तुम्हारा ग्लूकोज, ए क्या है तुम्हारा वाटर, ठीक है। चलो अब निकालते हैं एक्स ए, मतलब एन ए कितना आएगा तुम्हारा, N A is equal to given upon, given upon molecular, N A water की बात चल रही है, वाटर कितना है तुम्हें, कितना गिवन है, 450 ग्राम, 450 ग्राम तुम्हें गिवन है, लिख दो 450 अपॉन मॉलिक्यूलर वेट निकालने की जरूरत तो है नहीं, सबको पता होता है वाटर का कितना होता है 18। एन ए की वैल्यू आएगी तुम्हारी 25, कितने मोल हैं, कितने मोल, 25 मोल, ठीक। अब उसके बाद देखो एन बी की वैल्यू कितनी आएगी, एन बी, फिर से वही करो, गिवन अपॉन मॉलिक्यूलर, गिवन कितना है तुम्हें, गिवन है तुम्हें 25, ठीक है 25 लिख दो। अब ग्लूकोज के मॉलिक्यूलर वेट तुम्हें निकालने की जरूरत पड़ेगी, क्या होता है, C six H twelve O six, यही होता है, ठीक है। तो इसको लिख दूँ six into twelve plus twelve plus six into sixteen, ऐसे लिख दूँ, ठीक है। जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा तुम्हारा, यह आएगा तुम्हारा 180, ठीक है, 180 आएगा, तो यहाँ पे रख दो 180। अब एन वी की वैल्यू कितनी आई तुम्हारी, 13, समझ गए बात? दो वैल्यू तुम्हारे पास आ गई हैं, बस अब इधर पुट कर दो सीधे सीधे, ठीक। अब इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी तुम्हें, सीधे सीधे तुम इधर ही पुट कर दो, ठीक है, क्योंकि एन ए एन बी हमारा आ गया, ठीक। चलो पुट करो, X A is equal to कितना आएगा तुम्हारा, एन ए कितना है तुम्हारा ट्वेंटी फाइव अपॉन, ठीक, सीधे सीधे वैल्यू पुट कर देते हैं twenty five plus zero point one three, ठीक है, तो ये कितना जाएगा तुम्हारा twenty five point one three, X A की वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी ऑलमोस्ट जीरो पॉइंट नाइन नाइन, इसका एक ही आएगा ना जीरो पॉइंट नाइन नाइन, ये बड़ा है थोड़ा सा बस पॉइंट में तो जीरो पॉइंट नाइन नाइन, ठीक। अब एक्स ए की वैल्यू तुम्हारे पास आ चुकी है, यहाँ पे तुम एक्स ए की वैल्यू रखोगे, तुम्हें प्योर पता ही है, तो किसका जाएगा ये तुम्हारा, किसका जाएगा, वाटर का जाएगा। चलो वैल्यू पुट करो, क्या आएगा तुम्हारा, पी इज इक्वल टू कितना दिया तुम्हें सेवनटीन पॉइंट फाइव थ्री इंटू, ठीक, इंटू कितना आया तुम्हारा, एक्स ए कितना है तुम्हारा जीरो पॉइंट नाइन नाइन। जब पी की वैल्यू के निकालोगे तो वो कितनी आएगी तुम्हारी, वो आएगी, ये आएगी तुम्हारी सेवनटीन पॉइंट फोर थ्री कुछ, ठीक। तो भाई कितना प्रेशर है वाटर का जब, जब ग्लूकोज को मिलाया गया इतने वाटर में, तो वो क्या है सेवनटीन पॉइंट फोर थ्री, ठीक है। अब बताओ ये प्रेशर है तो वही किस यूनिट में निकाल लेते हैं हम, ये किस क्या हो जाएगा एम एम एच जी, समझ गए, ठीक है, समझ गए, चलो ठीक है, समझ गए ना, बढ़िया। देखो अब दूसरा देखो, देखो अब दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Henry's law constant for molality, molality ठीक है, ऑफ मीथेन इन बेंजीन एट इतने केल्विन पे, और तुम्हें ये वैल्यू दी है किसकी, हेनरी, हेनरी कांस्टेंट की, ठीक। Calculate the solubility of methane, solubility किसकी, मीथेन की, इन बेंजीन एट इतने केल्विन पे, और प्रेशर तुम्हें गिवन है, ठीक। तो भाई हेनरी कहता क्या है, हेनरी कहता है कि अगर प्रेशर ज़्यादा होगा, ठीक है, तो उतनी ही ज़्यादा क्या होगी, उतना ही मोल गैस का भी प्रेजेंट होगा, वो क्या है, एक्स गैस, ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। और जब प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हैं तो क्या आता है, के एच आता है, ठीक है। अब तुम्हारे पास तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें सॉल्युबिलिटी निकालना है, मतलब तुम्हें क्या निकालना है, तुम्हें ये निकालना है मोल्स कि कितनी सॉल्युबिलिटी होगी किसकी, मीथेन गैस की, ठीक है। तो चलो देखते हैं क्या है, पी अपॉन के एच हो जाएगा ये, is equal to X gas हो जाएगा ये, ठीक ठीक। पी कितना प्रेजेंट है तुम्हारा, पी तुमको दिया है seven sixty M M H G upon seven sixty M M H G upon K H तुमको दिया है क्या, के एच तुमको दिया है four point two seven into ten to the power five, four point two seven into ten to the power five, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, is equal to X gas, मतलब मीथेन है वो, गैस की जगह मीथेन लिख सकते हो, ठीक है। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ये वैल्यू आएगी तुम्हारी वन सेवन एट, समझ गए, ये इतना मोल प्रेजेंट है किसका, गैस का, मतलब गैस की जगह तुम लिख सकते हो एक्स जो मीथेन है वो कितनी प्रेजेंट है, one seventy eight into ten to the power minus five ने मोल्स प्रेजेंट है, ठीक, समझ गए बात, इतना सॉल्युबल है। देखो क्या निकालना था, सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ मीथेन कितनी है, एक्स मीथेन की one seventy eight into ten to the power minus five present है। ठीक है, कब, जब इतना प्रेशर हो, ठीक है, और इतना डिग्री क्या हो, मतलब इतना केल्विन तुम्हारा टेम्परेचर दिया हो। समझ गए बात, ठीक, ईजी था ना। बस तुम्हें क्या पता होना था, ये फॉर्मूला, ये रिलेशन पता होना था, बाकी तो कर लोगे। ठीक, चलो देख, आगे देखते हैं। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 100 ग्राम ऑफ लिक्विड ए, ठीक है, इतना मोलर मास दिया है उसका, was dissolve in 1000 gram of liquid B. Liquid A को मिलाया गया लिक्विड बी में। ठीक, अब क्या है उसका, तुम्हें मोलर मास बी का भी दिया हुआ है। The vapour pressure of pure liquid B was found to be, चलो ये काम की चीज़ है, लिखो vapour pressure P of pure, मतलब नॉट की बात चल रही होगी, किसकी, बी की, कितना दिया तुम्हें, 500 टॉर दिया है। Calculate the vapour pressure of pure liquid A, मतलब तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें निकालना पी नॉट ए, तुम्हें ये निकालना है। And its vapour pressure in the solution if the total vapour pressure of the solution कितना दिया तुम्हें, 475 टॉर। मतलब कि देखो यहाँ पे दो कंपोनेंट है, ए और बी, लिक्विड ए और बी, ठीक है, तो हम मान लेते हैं कि liquid A pressure A pressure B, ठीक है, तो ये हो जाएगा टोटल प्रेशर ए को जब प्लस करोगे बी के साथ तो ये हो जाएगा तुम्हारा टोटल प्रेशर, और वो कितना दिया तुम्हें, 475 तुम्हें गिवन है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें तो तुम्हें गिवन थी, मॉलिक्यूलर मास तुम्हारे पास है, गिवन मास तुम्हारे पास है, ठीक, यहाँ पे भी गिवन मास है, मॉलिक्यूलर मास है। ठीक, तो चलो निकालते हैं, हम कैसे निकालेंगे ये देखो, हमें चाहिए है ये पी नॉट ए, उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा P is equal to P naught A X A. ठीक, एक्स ए निकलता कैसे है, मोल फ्रैक्शन कैसे निकलता है, उसका मोल अपॉन टोटल मोल। ठीक है, मोल कंपोनेंट ए है अगर, तो कंपोनेंट ऑफ ए का mole upon total mole of the solution. ठीक है, चलो अब देखो ये निकालते हैं, एक्स ए कैसा आएगा तुम्हारा, X A is equal to, ठीक, ये हो जाएगा तुम्हारा N A upon N A plus N B. अब गिवन क्या क्या है फिर से देख लो, एन ए मतलब given mass upon molecular mass. ठीक है, गिवन मास कितना है तुम्हारा 100, किसके लिए, ए की बात चल रही है, अपॉन मोलर मास कितना है तुम्हारा 140। ठीक, चलो ये हो गया ए की बात। अब बी की देखो, एन बी की, एन बी का कितना है तुम्हारा, ये है तुम्हारा 1000 given mass upon molecular mass कितना दिया है तुम्हें, मॉलिक्यूलर मास दिया तुम्हें 180। ठीक है, अब इसको जब सॉल्व करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, fifty five, five point five, five point five five. ठीक है, जब इसको सॉल्व करोगे तुम, ठीक है, तो ये कितना आएगा तुम्हारा 0.714।
ये आ गया तुम्हारा। बस अब यहाँ पे पुट कर दो, तुम्हारी एक्स ए की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। चलो पुट करते हैं हम एक्स ए की value, X A is equal to, ठीक, ये कितना है तुम्हारा zero point seven one four, A की वैल्यू आई, रख दो यहाँ पे zero point seven one four upon, ठीक, फिर से zero point seven one four plus ये कितना है तुम्हारा फाइव पॉइंट फाइव फाइव, कितनी है, ठीक है। एक्स ए की वैल्यू कितनी आएगी, X A is equal to, होता वो चाहिए, ठीक है, हाँ चाहिए इज इक्वल टू कितना आएगा तुम्हारा जीरो पॉइंट वन वन फोर, समझ गए कितना आया तुम्हारा जीरो पॉइंट वन वन फोर। अब एक्स ए आ गया है तुम्हें ये चाहिए, ये तुम्हारे पास गिवन है, ठीक है, ये तुम्हारे पास गिवन है, मतलब कि पी नॉट, अगर हम ए की बी की बात करें, ये ए की बात थी, ठीक है, तो पी नॉट बी तुमको तो गिवन ही था, चाई बी तुम्हें फिर से लगेगा। चाई बी कैसे निकालोगे अगर बाइनरी सॉल्यूशन है, और हाँ ये बाइनरी सॉल्यूशन है, दो चीज़ों से मिलके बना है, ठीक है, तो हमें पता है ये क्या होता है, chi A plus chi B is equal to होते हैं वन। हमारे पास चाई ए की वैल्यू है, ठीक है, तो इसको क्या रख सकते हैं, X B is equal to one minus X A, X A बोल रहा हूँ मैं उसको, ठीक है, चाई को एक्स, ठीक, समझ गए बात, ठीक। बस है तुम्हारे पास वैल्यू को पुट करो और एक्स एक्स बी की वैल्यू देखो, ठीक, एक्स बी की वैल्यू कितनी आएगी, X B is equal to one minus zero point one one four, है ना, इसको सॉल्व करोगे तो आएगा तुम्हारा zero point eight eight six, chi B भी आ गया तुम्हारा zero point eight eight six. अब तुम्हारे पास क्या क्या आ गया, पी नॉट ए तुम्हें निकालना ही है, चाई ए तुमने निकाल लिया, P naught B, P naught B है क्या तुम्हारे पास, पी नॉट बी तुम्हारे पास गिवन है, कितना है तुम्हारा फाइव हंड्रेड, और चाई बी तुमने निकाल लिया, और क्या गिवन है तुम्हारे पास, टोटल, ठीक है, तो बस इसको टोटल को रखो और अपन पी नॉट ए की वैल्यू निकालते हैं। चलो देखो वो कैसे निकालते हैं, देखो ये, ठीक है, देखो ये इसको मैं प्लस कर दूं, अगर इक्वेशन वन इसको मान लूँ और इक्वेशन टू इसको मान लूँ, ठीक है, अब इन दोनों को प्लस करूँ तो क्या होगा, P A plus P B is equal to क्या होगा, पी नॉट chi A plus P naught, ये ए की बात है, ठीक है, बी चाई बी, ये होगा। अब मैं इसको बोल सकता हूँ भाई ये टोटल प्रेशर की बात चल रही पूरे सॉल्यूशन की, ठीक है, और टोटल प्रेशर की वैल्यू कितनी दी है हमें, फोर सेवेंटी फाइव टॉर, तो रख दो यहाँ पे four seventy five torr is equal to P naught A हमें निकालना है, ठीक है, तो इसको ऐसे ही रख दो पी नॉट ए, चाई ए हमने निकाला कितना है हमारा zero point one one four plus, ठीक, P naught B, P naught B तुमको दिया है फाइव हंड्रेड, रख दो फाइव हंड्रेड इंटू चाई बी तुमने निकाला कितना है जीरो पॉइंट एट एट सिक्स, यहाँ पर रख दो जीरो पॉइंट एट एट सिक्स, ठीक है। अब इधर से जब तुम पी ए नॉट की वैल्यू निकालोगे तो आएगा टू एट्टी पॉइंट सेवन, कितना आएगा तुम्हारा, P naught is equal to आएगा, P naught A is equal to आएगा फोर एट्टी पॉइंट सेवन, ओ टू एट्टी पॉइंट सेवन। ये सारी टर्म तुम्हें टॉर में है, ये भी टॉर में है, ठीक, ये भी तुम्हें टॉर में दी है, तो आंसर भी हमारा किसमें निकलेगा, प्रेशर है, तो ये निकलेगा टॉर में। समझ गए, समझ गए। मेन तुम्हें पता क्या था, बहुत ही सिंपल था, तुम्हें बस दो रिलेशन पता होने थे, कंपोनेंट ए कंपोनेंट बी तुम्हें दिवाने, ठीक है, पूरे सॉल्यूशन का तुम्हें गिवन होना था, फॉर्मूले को पुट करना, आंसर आना। समझ गए बात। चलो अब दूसरा देखते हैं हम। देखो अब ये वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि vapour pressure of pure acetone, ठीक है, प्योर एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म, इतना तुम्हें दिया है कितने कितने इतने टेम्परेचर पे, ठीक, एट सेवन फोर वन एट तुम्हें मतलब इतना क्या दिया है, प्रेशर दिया है, टेम्परेचर दिया है, तुम्हें प्रेशर दिया है। अब तुम्हें क्या करना है, assuming that they are ideal solution over the entire range, पूरे की पूरी जगह पर वो आइडल सॉल्यूशन ही थे, ठीक, कंपोजिशन ऑफ प्लॉट, ठीक। अब तुम्हें प्रे-, टोटल प्रेशर दिया है, ठीक है, pressure of chloroform pressure of acetone, ठीक, एज अ फंक्शन ऑफ किसके रिस्पेक्टिव में दिया तुम्हें, मोल फ्रैक्शन ऑफ एसीटोन, ठीक। The experimental data observe as a different composition, तो कुछ डाटा मिला है वो हमें दिखाया गया है, ठीक है। अब हमें बताना क्या है, हमें कुछ, अ, ग्राफ प्लॉट करना है और ये बताना है कि ये पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है या नेगेटिव डेविएशन शो कर रहा है, ठीक है। तो चलो प्लॉट बना के देखते हैं कि ये कैसा शो कर रहा है। तो देखो अगर जब भी ग्राफ बनेगा, ठीक है, जब हम उसको वैल्यू पुट करेंगे तो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। अब क्या होगा कि हमें दिख रहा है कि ये जो लाइन है ये जा रही है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। और होता क्या है, देखो रॉल्स लॉ क्या कहता है, आइडियल सॉल्यूशन वही होते हैं जो रॉल्स लॉ को फॉलो करते हैं, ठीक है। और वो कहता है क्या है कि भाई जब क्या हो, जब ए ए हो, एक कंपोनेंट हो, मान लो ए ए है और एक है बी और बी, ठीक, जितना जितना प्रेशर इनका है, समझ रहे हो, जितना प्रेशर इनका है उतना ही प्रेशर जब इन दोनों का साथ में एक कंपाउंड बनेगा ए बी, ठीक है। ये है इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर फोर्स में जितना अट्रैक्शन है उतना ही अट्रैक्शन होना चाहिए जब इंटरमोलिकुलर बनेगा, मतलब कि जब दोनों के साथ बनेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा फॉलो नहीं होता है ज़्यादातर, तो समझ गए बात, या तो क्योंकि आइडल सॉल्यूशन हमें पता है कि एग्जिस्ट ही नहीं करता है, ठीक है। तो देखो अगर दो चीज अब, अ, होती हैं, क्या दो कंडीशन बैठता है कि अगर मान लो इनका जो है, इनका अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, जब इनका अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है तो तुम्हें इधर ही एनर्जी देनी पड़ेगी इनको तोड़ने के लिए, ठीक है, इनको तोड़ने के लिए एनर्जी देने पड़ेगा। और जब वो बनाएगा ये, ठीक है, जब बनाएगा वो ए और बी, समझे नहीं ये बात। देखो इनका अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है इन दोनों का, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है दोनों के दोनों का, ठीक, तो तुम्हें एनर्जी देनी पड़ेगी तोड़ने के लिए, ठीक, तुमने एनर्जी दी और तब भी इनने कंपाउंड बना लिया। लेकिन अभी भी ये कंपाउंड तुम थोड़ी सी एनर्जी देने पर, थोड़ी सी एनर्जी देने पर वो एवापोरेट हो जाए या ये कंपाउंड टूट जाए, ठीक है, तब कौन सा डेविएशन शो होगा? जब तुम्हारा डेविएशन शो होगा पॉजिटिव डेविएशन, क्योंकि तुम थोड़ी सी एनर्जी दो और वो वेपर बहुत जल्दी बनाएंगे, बहुत ज़्यादा वेपर बनाएंगे, ठीक है, पहली चीज़ ये होगा, पहला चीज़। अब दूसरी चीज़ इसमें होती है कि भाई इनका अट्रैक्शन बहुत वीक हो, क्या हो तुम्हारा, बहुत अट्रैक्शन वीक हो। अब अट्रैक्शन वीक है, तुमने थोड़ी सी एनर्जी दी, थोड़ी सी एनर्जी दी तो क्या हुआ, ए अलग हो गया, ए अलग हो गया, ठीक। सेम यहाँ पे जब तुमने दिया तो बी अलग हो गया, बी अलग हो गया। लेकिन जब इन दोनों को अपन ने एक साथ मिलाया और इनका कंपाउंड बनाया तो उनने बनाया ए और बी, ए और बी उनने बनाया, ठीक है। हमने ये देखा कि ये दोनों जब, मतलब ए जब ए के साथ था और जब बी बी के साथ था तो इनका अट्रैक्शन बहुत कम था, लेकिन जब हमने इनको प्रोडक्ट बनाया, ठीक है, जब इन दोनों का प्रोडक्ट बना ए बी बना, तो उनका अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, समझ गए, इनका अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, मतलब इनके बीच का जो फोर्स है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक। अब जब फोर्स ज़्यादा है, ठीक है, सॉल्यूशन तुम्हारा बन गया, अब तुम जब तुम उसको क्या करोगे, हीट दोगे, तो तुम्हें बहुत ज़्यादा ही क्या देनी पड़ेगी, हीट देनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी। उसके बाद वो थोड़े से क्या बनाएंगे, वेपर बनाएगा, थोड़े से वेपर फेस में जाएगा वो, ठीक है, और वेपर फेस में वो क्या जाएगा, बहुत कम जाएगा, ठीक है। इस टाइप के वेपर प्रेशर तुम्हें क्या मिला, कम मिला। इस टाइप के डेविएशन को हम बोलते हैं नेगेटिव डेविएशन, समझ गए बात। देखो मान लो हमने कैलकुलेट किया था किसमें, पॉजिटिव डेविएशन में हमने कैलकुलेट किया था कि भाई वेपर प्रेशर आना चाहिए हंड्रेड, ठीक है, वेपर प्रेशर आना चाहिए हंड्रेड, लेकिन जब हमने सॉल्यूशन बनाया तो सॉल्यूशन ही अनस्टेबल था, क्योंकि वो साथ में नहीं रहना चाह रहे थे, अनस्टेबल तो नहीं लेकिन उनका जो फोर्स था वो बहुत कम था, समझ गए बात, ठीक। तो अब क्या हुआ, जब हमने उनको एनर्जी दी, ठीक, जब हमने उनको एनर्जी दी तो उनने वेपर कितना बना लिया, वन वन टू बना लिया, मान लो कितने वेपर की वैल्यू आ गई, वन वन टू। तो देखो ये हमारे एक्सेप्ट, अ, क्या है, जब हमने सोचा था ऑब्जर्व वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू आई तो वो होता तुम्हारा पॉजिटिव डेविएशन, समझ गए बात, ठीक है। उसमें ग्राफ जाता है हमारा अपवर्ड डायरेक्शन में, कहाँ जाता है वो, अपवर्ड डायरेक्शन में, इतना ज़्यादा तो नहीं जाता है लेकिन जाता है, समझ गए बात। चलो दूसरी चीज़, हमने ऑब्जर्व किया था कि भाई हंड्रेड ही बना रहा था वेपर, हंड्रेड ही बनाना था, ठीक। लेकिन अब क्या हो, जब हमने जब उस ऑब्जर्व किया साथ में तो वो नहीं थे अच्छे से, जब हमने मिक्स किया और वो उनने साथ में बहुत अच्छी बॉन्डिंग कर ली, बहुत अच्छी बॉन्डिंग कर ली, जिसके कारण वो क्या हो गए, स्टेबल हो गए। अब जब वो स्टेबल हो गए, ठीक है, उनको अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा हो गया, तुम्हें एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी, ठीक है। तो हमने ऑब्जर्व किया जब हमने हंड्रेड का वैल्यू लेके चल रहे थे हम, ठीक है, लेकिन हमारी वैल्यू आई नाइन्टी, ऑब्जर्व वैल्यू से कम आई, इसका मतलब अट्रैक्शन ज़्यादा है सॉल्यूशन में, ठीक है। तो इस टाइप में हमारा होता है नेगेटिव डेविएशन। और जो ग्राफ है, ग्राफ है, मान लो हमने सोचा था कि हमारी वैल्यू इधर आनी चाहिए थी, समझ गए, ये हमारी वैल्यू आनी चाहिए थी, समझ गए, ये आया पॉजिटिव क्योंकि उससे ज़्यादा वैल्यू आई। नेगेटिव में क्या होगा, अट्रैक्शन ज़्यादा है, वो छोड़ेंगे नहीं एक दूसरे को और वैल्यू आएगी तुम्हारी नीचे। और यही सॉल्यूशन, मतलब ये क्वेश्चन क्या शो कर रहा है, negative down curve. Down curve क्या बता रहा है तुम्हें, डाउन कर्व बता रहा है कि ये जो सॉल्यूशन है ये नेगेटिव डेविएशन शो कर रहा है। समझ गए बात, समझ गए बात, ठीक है। और एनर्जी का भी देख लिया हमने, अगर ज़्यादा एनर्जी किस सॉल्यूशन में होगी और कम एनर्जी किस सॉल्यूशन में होगी, ठीक है। चलो ये वाला क्वेश्चन क्या था, नेगेटिव डेविएशन इसका आंसर है, समझ गए, क्योंकि डाउन कर्व मिल रहा है, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। चलो बहुत अच्छे। चलो देखो अब क्या है, benzene and, uh, toluene form ideal solution, ठीक है, आइडियल सॉल्यूशन बना रहे हैं कौन, बेंजीन और toluene. Over the entire range of composition the vapour pressure of benzene and toluene तुम्हें गिवन है, ठीक। तुम्हें क्या दिया है, वेपर प्रेशर दिया है किसका, बेंजीन और टोलुइन का कितना दिया है, फिफ्टी, फिफ्टी पॉइंट सेवन वन और थर्टी टू पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक। अब calculate the mole fraction of benzene, mole fraction of benzene, ठीक। अब मोल की बात हो रही है तो फिर से गिवन अपॉन मॉलिक्यूलर अपने मन में ही लगा लेना, ठीक है, ठीक। In vapour pressure if 80 gram of given दे दिया तुम्हें, 80 gram of benzene is mixed with 100 gram of toluene, दोनों के गिवन तुम्हें दे दिए, मॉलिक्यूलर मास तुम्हें पता ही होता है। मोल फ्रैक्शन जल्दी से निकालो, मोल्स, मोल्स ऑफ बेंजीन निकालते हैं पहले। बेंजीन वो क्या होगा, given upon, given upon molecular, ठीक है। तो अब मैं वो नहीं लिख रहा हूँ गिवन अपॉन मॉलिक्यूलर, सीधे सॉल्व करते हैं। गिवन कितना है तुम्हें, 80। अब मॉलिक्यूलर कैसे निकालोगे, उसका फॉर्मूला क्या होता है बेंजीन का, बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है, six into twelve seventy two plus six seventy eight, रख दो इधर सेवेंटी एट। अब उसके बाद सिमिलरली ऐसे निकालो टोलुइन का, टोलुइन का कितना आएगा तुम्हारा, देखो ये टोलुइन का फॉर्मूला क्या होगा भाई, एक हाइड्रोजन कम कर दो और कहाँ पे क्या लगा दो, सी एच थ्री लगा दो, C six H five C H three, एक कार्बन बस बढ़ गया है, ठीक, एक कार्बन बढ़ गया है और तुम्हारे हाइड्रोजन बढ़ गए, ठीक, कार्बन कितना बढ़ा, बारह बढ़ा, ठीक। अब चलो देखो, अब तुम्हारे पास गिवन है, गिवन तुमको दिया है हंड्रेड अपॉन, अब मॉलिक्यूलर कितना आएगा तुम्हारा, ठीक है, बस कैलकुलेट कर लो मॉलिक्यूलर, ये आएगा नाइन्टी टू, यहाँ पर रख दो नाइन्टी टू, ठीक। जब इन दोनों को जब तुम कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी, वन पॉइंट जीरो टू सिक्स, ठीक है, और वन पॉइंट जीरो एट सेवन, समझ गए बात, दो वैल्यू आ गई, एन बी आ गया और एन टी आ गया तुम्हारा, समझ गए। एन बी में इसलिए एन बी मतलब बेंजीन और एन टी मतलब, इसको मैं ऐसे लिख लो, एन बी मतलब इसकी बात चल रही है और एन टी की मतलब ये बात चल रही है। अब मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं, मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। चलो मोल फ्रैक्शन निकालते हैं। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, chi A is equal to N A upon total N A plus N B, ठीक है, total N A plus N B. चलो निकालो, chi A is equal to N A कितना आया था हमारा 1.026 अपॉन टोटल कितना है तुम्हारा 1.026 प्लस ये है 1.087। तो चाई ए की वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी, ठीक है, चाई ए की वैल्यू कितनी आएगी 0.486 आ गई। और अब बताओ ये बाइनरी सॉल्यूशन है कि नहीं, ये दोनों चीज़ों से मिलके बना है, ठीक, बाइनरी सॉल्यूशन है तो हम चाई बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या है, chi A plus chi B equal होते हैं 1, ठीक है, चाई ए की वैल्यू है, चाई बी क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए, ठीक है, ये हो जाएगा बाइनरी सॉल्यूशन के लिए, ठीक है। चलो अब क्या वैल्यू पुट करते हैं हम इसमें, ठीक, चाई बी क्या हो जाएगा, chi B is equal to 1 minus chi A क्या है तुम्हारा 0.486, ठीक है, इसको सॉल्व करोगे तो आएगा तुम्हारा 0.514। चाई ए चाई बी आ गई, ठीक है, चलो चाई ए चाई बी आ गई है। अब दूसरा देखते हैं आगे, आगे इसका स्टेप देखो। अब क्या है हमारे पास निकालना, हमको प्रेशर तो गिवन है, चाई ए चाई बी हमने निकाल लिया है, तो बस फॉर्मूला पुट कर दो। फॉर्मूला क्या है तुम्हारा, P is equal to P naught, क्या अगर हम किसकी बात कर रहे हैं, अगर हम बेंजीन की बात कर रहे हैं तो मैं बी लिख दूँ और यहाँ पे लिख दूँ चाई बी। अब क्या प्रेशर निकालो, P is equal to, तो मैं किसका प्रेशर दिया था, तो मैं प्रेशर किसका दिया है, बेंजीन का दिया है कि नहीं दिया है। देखो प्रेशर तुम्हें बेंजीन का कितना दिया है, तो मैं प्रेशर दिया है fifty point, fifty point seven one into chi A निकाला था हमने, कितना आया था हमारा zero point, zero point four eight six, ठीक है, ये आया था। जब पी की वैल्यू सॉल्व करोगे इसको, ठीक है, तो ये कितनी आएगी तुम्हारी two four point six five M M H G. ये किसकी आई, ये आई तुम्हारी बेंजीन की। सिमिलरली किसके निकालो, अब टोलुइन के निकालो, तो पी इज इक्वल टू हो जाएगा पी नॉट, ठीक, टी की बात कर रहे हैं जब अगर टोलुइन की बात कर रहे हैं, एक्स, ठीक, ये बी, ठीक है। चलो अब निकालो, ये हो जाएगा पी इज इक्वल टू कितना है प्रेशर तुम्हारा 32.06, ये तुम्हें गिवन है, इंटू चाई भी हमने कितना निकाला था, हमने निकाला zero point five one four, zero point five one four, है ना। जब इसको सॉल्व करोगे तुम्हारा कितना आएगा, ये आएगा तुम्हारा 16.4, ठीक है, 16.4। चलो ये आ गया तुम्हारा पी किसका, ये आ गया तुम्हारा टोलुइन का, ये आ गया बेंजीन का, ये आ गया टोलुइन का। अब देखो हमें क्या निकालना था, 80 ग्राम ऑफ बेंजीन जब किसमें हो, टोलुइन में, मतलब कि दोनों की बात की बात चल रही है जब तुमने दोनों को मिला दिया गया है, समझ गए कब की बात चल रही है, जब तुमने बेंजीन को किसमें मिला दिया है, टोलुइन में मिला दिया है। तो मतलब अब मैं इसको पूरा टोटल कंपोनेंट का करूंगा ना, अब मैं क्या बोलूंगा, टोटल प्रेशर कितना होगा, पी टोटल कितना होगा, प्रेशर किसका, बेंजीन का, और प्रेशर किसका, टोलुइन का, है ना। प्रेशर कितना है बेंजीन का, ये है तुम्हारा 24.65 प्लस टोलुइन का कितना है 16.4, ये होगा पीटी।
पी टी कितना आएगा तुम्हारा? 41.13, ये आ गया तुम्हारा टोटल। अब तुम्हें निकालना क्या है कि भाई जब इतना प्रेजेंट हो किसमें, इतने में, चलो ठीक है निकालते हैं। तुम्हें सिर्फ किसका चाहिए, बेंजीन का चाहिए ना, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, बेंजीन का रख के टोटल के साथ हम डिवाइड कर देंगे तो क्या जाएगा तुम्हारा, सिर्फ बेंजीन का प्रेशर, ठीक है। चलो निकालते हैं। अब बेंजीन का कितना है तुम्हारा, twenty four, twenty four point six five M M H G upon कितना है, 41.13, यही है, ये है सिर्फ बेंजीन का और ये है तुम्हारा टोटल, ठीक है। बस हमने वैल्यू पुट कर दी है, ठीक है। ये आएगा तुम्हारा किस, क्या, बेंजीन का, बेंजीन इज इक्वल टू आएगा zero point six zero, zero point six zero. देखो मोल फ्रैक्शन मतलब चाई बी कितना आया, कितना आया भाई, 0.60 आया। अब ये कैसे आया देख लो एक बार और, ये प्रेशर था, ठीक है, इतना प्रेशर मतलब टोटल इतना प्रेजेंट है, ठीक है, इतना टोटल प्रेजेंट है। अगर हम क्या करें, अगर हम क्या करें कि टोटल को, ठीक है, टोटल को हम डिवाइड कर दें किससे, दोनों के साथ के, दोनों मतलब दोनों साथ में है ना, दोनों के साथ से तो क्या जाएगा, बेंजीन 0.460 आ जाएगा। इसकी, इसकी जगह पे वैल्यू पुट कर दो, ये बेंजीन का है ना, यहाँ पे क्या जाएगा, total pressure upon P naught B is equal to X A, ठीक है। मतलब ये तुम्हारा किसका है, ये तुम्हारा किसका है, ये है तुम्हारा पूरा बेंजीन का, और अपॉन टोटल तुम्हें गिवन ही है, टोटल तुम्हें गिवन है तो कितना आएगा 41.3, तो ये तुम्हारा आ गया चाहिए, चाहिए मतलब बेंजीन की बात चल रही है, ठीक है, समझ गए बात। चलो ठीक है दूसरा देखते हैं। अच्छा देखो अब क्या हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the air is a mixture of number of gases, ये तो पता है हमको, ठीक है। The major component are oxygen and nitrogen, ये भी पता है कि ज़्यादा कंपोनेंट कौन से होते हैं, या तो नाइट्रोजन होगा या ऑक्सीजन होगा, ठीक। With approximate proportion 20% is to 79% by volume 298 kelvin पे, ठीक है। The water is in equilibrium with air at the pressure, तो मैं क्या है भैया प्रेशर दिया है एयर का, ठीक है, at 298 kelvin if the Henry is constant for oxygen and nitrogen, तो मैं दोनों के लिए हेनरीज कांस्टेंट दिए हैं, मतलब के एच तुमको गिवन है दोनों के लिए के एच, ठीक। M M H G calculate the composition of these gases in water, ठीक है। चलो कंपोजिशन हमें क्या निकालना है, निकालना है कंपोजिशन हमें बताना है कि वाटर में कै-, कैसे प्रेजेंट होंगे, तो चलो निकालते हैं हम, ठीक है। सबसे पहले तुम्हें क्या दिया, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना दिया तुम्हें, 20%, ठीक है, द मेजर कंपोनेंट, ठीक, अप्रोक्सीमेट प्रपोर्शन 20% तुम्हें दिया है एट, अ, इतने 298 पे। 20% अगर मतलब ऑक्सीजन की अगर बात चल रही है प्रेशर की, मतलब कि इसको मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी बाय हंड्रेड, मतलब 100 में से ही तो सिर्फ 20 पार्ट जो होगा वो ऑक्सीजन का होगा, ठीक है। अब कितने प्रेशर पे बात चल रही है भाई, ये प्रेशर पे बात चल रही है इंटू टेन ए टी एम पे, एटीएम पे बात चल रही है, ठीक है। और ये सब तुम्हें किसमें दिया है, ये तुम्हें एम एम में दिया है, तो या तो तुम्हें इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, या तो तुम्हें तुम्हें उसको एटीएम में करो या तो फिर इसको तुम उसमें कन्वर्ट करो। चलो वो बाद में देखेंगे। ये क्या जाएगा, ये हो जाएगा टेन और ये हो जाएगा टू, मतलब कि दो एटीएम। प्रेशर कितना है इसका, प्रेशर ऑक्सीजन का है टू एटीएम, ठीक है, ये आ गया। अब ऐसे सिमिलरली निकालो किसका, नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन का क्या आएगा तुम्हारा, P N two is equal to, ठीक है, कितना दिया तुम्हें, seventy nine percent, seventy nine percent कितने प्रेशर पे, टेन प्रेशर पे, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ये हो जाएगा सेवन पॉइंट नाइन, ये क्या है एटीएम, ठीक है, एटीएम है। अब चलो ये सब तो तुम्हारा आ गया। अब तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें हेनरीज लॉ भी दिया है। हेनरी लॉ क्या कहता है भाई, प्रेशर जो है वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस के, समझ गए ना बात, एक्स जी के, ठीक। तो देखो अब तुम्हारे पास क्या क्या है, तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें प्रपोर्शन ही तो निकालना है, प्रेशर तुम्हारे पास दोनों गैस के हैं। तो चलो अब हम बात करते हैं किसकी, देखो सॉल्युबिलिटी तुम्हें निकालना है, क्या हो जाएगा, सॉल्युबिलिटी मतलब कंपोजिशन ही निकालना है ना तुम्हें, मोलल ही निकालना है ना। देखो ये क्या हो जाएगा, एक्स ओ टू की अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा, पी ओ टू अपॉन क्या हो जाएगा, के एच हो जाएगा, समझे। अगर मैं यहाँ पे ओ टू की बात करूँ तो मैं लिख रहा हूँ pressure of O two upon Henry's constant, समझ गए बात, ठीक। चलो अब यहाँ पे वैल्यू पुट करो, H I O two is equal to क्या आएगा, पी की वैल्यू कितनी है टू अपॉन के एच की वैल्यू कितनी है तुम्हारी three point three point three zero into ten to the power seven M M, और ये है तुम्हारा ए टी एम। तो one A T M, one A T M is equal to seven sixty M M H G होता है ना, यही होता है। तो बस एक ए टी एम की वैल्यू पुट कर दो seven sixty M M H G, समझ गए बात, ठीक। चलो अब इसको सॉल्व करोगे तुम तो क्या आएगा तुम्हारा, chi O two is equal to आएगा four point six into ten to the power minus five, समझ गए बात, कितना आएगा four point six into ten to the power minus five. तो ये तुम्हारी वैल्यू किसकी आ गई, ऑक्सीजन की आ गई। चलो अब सिमिलरली किसकी देखते हैं हम, अब नाइट्रोजन की देखते हैं। नाइट्रोजन की कैसे निकालोगे, chi N two is equal to, ठीक। अब यहाँ पे क्या होगा तुम्हारा प्रेशर किसका, एन टू का अपॉन हेनरीज कांस्टेंट, सिमिलर चलते चलो, ठीक है। अब सीधे वैल्यू पुट करूंगा मैं इधर, ठीक है। ये क्या आएगा seven point nine, seven point nine into seven sixty, seven sixty कहाँ से आया अभी बताया था, ठीक है। के एच कितना दिया इसके लिए तुम्हें six point six point five one into ten to the power seven chi N two. इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा nine point two two into ten to the power minus five. समझ गए, समझ गए। बस तुम्हें क्या पता है, मेन जो है तुम्हें फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। एक बार अच्छे से लिख दे रहा हूँ कि वैल्यू क्या क्या आई तुम्हारी। चाई O two कितना है तुम्हारा 4.6 point six into ten to the power minus five और चाई एन टू कितना है तुम्हारा 9.22 into ten to the power minus five. ये दोनों वैल्यू तुम्हारी आई, समझ गए कैसे आई? देखो सब का सब तुम्हें किस में दिया था, तुम्हें एटीएम में गिवन था, तुम्हें कन्वर्ट करना पड़ेगा एम एम एच जी में, ठीक है। तुम्हें पूरा का पूरा फॉर्मूला पता है किसका, हेनरीज कांस्टेंट वाला, हेनरी का तुम्हें पूरा लॉ पता है। वो क्या है तुम्हारा, pressure is equal to K H, X G मतलब मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस के, ठीक है, यही होता है। बस मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस हमें निकालना था कि कितना कंपोजिशन उसका प्रेजेंट है, ठीक है। तो बस उसको वहाँ पे रखो, यही आ जाएगा तुम्हारा प्रेशर अपॉन के एच, बाकी वैल्यू तुम्हें पूरी पता थी, बस ये आ जाएगा तुम्हारा फॉर्मूला। समझ गए बात, ईजी था ना। चलो ठीक है, अब दूसरा देखते हैं हम। देखो अब ये क्या कह रहा है, determine the amount of C A C L two, amount of C A C L two मतलब वेट निकालना है उसका, ठीक है। डिसॉल्व इन इतने litre of water such that its osmotic pressure तुम्हें कितना दिया है 0.75 ए टी एम और 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक। तो चलो पहले तो हम गिवन लिख लेते हैं हमारे पास क्या क्या है, ठीक। आई हमको गिवन है 2.47, ठीक है। अब और क्या क्या गिवन है हमारे पास, ऑस्मोटिक प्रेशर गिवन है 0.75 ए टी एम में, ठीक है। उसके बाद टेम्परेचर हमें गिवन है, टेम्परेचर कितना है 27 डिग्री सेल्सियस, और हमें पता है ऑस्मोटिक में हमें टेम्परेचर जो है केल्विन में चाहिए रहता है, तो हम इसको लिख लेते हैं 273 प्लस 27, तो ये जाएगा तुम्हारा 300 केल्विन, ठीक है। चलो यहाँ तक तो क्लियर है ना। अब उसके बाद तुम्हें क्या है, देखो तुम्हारे पास किसका वेट निकालना है, तुम्हें सी ए सी एल टू का निकालना है, और वॉल्यूम भी तुम्हें गिवन है 2.5 लीटर, ठीक। चलो देखते हैं अब फॉर्मूला क्या होता है, पाई इज इक्वल टू मतलब osmotic pressure is equal to I C R T, I C R T, ठीक है, ऐसे गिवन है। अब सी को हम क्या लिख सकते हैं, pi is equal to I, C क्या होता है, number of moles upon volume, number of moles upon volume, R और ये टी। अब बताओ आर की वैल्यू क्या होती है, आर की वैल्यू होती है तुम्हारी 0.082, ठीक है, 0.082। अब यूनिट क्या होती है उसकी, यूनिट ही इंपॉर्टेंट है, चलो देखते हैं वो क्या होता है तुम्हारा, वो होता है तुम्हारा लीटर एटीएम केल्विन इनवर्स, ठीक है, mole inverse, litre kelvin inverse mole inverse. देखो यहाँ पे भी केल्विन, इसलिए हमने मैंने इसको भी कन्वर्ट किया, समझ गए बात, ठीक। तो ये जो है वैल्यू को याद रखना, सिर्फ यहाँ पे नहीं, ये बहुत जगह लगेगी। बस अब क्या वैल्यू पुट करते चलो, देखते चलो। देखो ये तुम्हारे पास गिवन है, चलो एक और चीज़ देख लो, अब मैं इसको इधर पे लिखूं, pi V is equal to I, N को मैं लिख सकता हूँ क्या, गिवन मोल अपॉन मॉलिक्यूलर, तो मैं इसको गिवन को मैं शो कर रहा हूँ, डब्ल्यू को मैं शो कर रहा हूँ, डब्ल्यू मतलब गिवन, गिवन मास, ठीक है, और मॉलिक्यूलर मतलब एम मतलब मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। मैं इधर लिख दिया हूँ, समझ जाना। इसको मैं लिख रहा हूँ I into W upon M into R into T, ठीक, सारी की सारी वैल्यू है हमारे पास, चलो पुट कर देते हैं। पाई कितना है तुम्हारा, पाई हमने कितना लिखा है 0.75, 0.75 इंटू वॉल्यूम कितना है तुम्हारा लीटर में, वो तुम्हें दिया है 2.5, 2.5 इज इक्वल टू, अब आई, आई है कि नहीं है, है तुम्हारा two point, two point four seven into given है नहीं है, गिवन को सीधे लिख दो डब्ल्यू अपॉन मॉलिक्यूलर मास, तो हम निकाल ही सकते हैं। कैल्शियम ये कितना है 40 प्लस ये कितना है 2 इंटू क्लोरीन का कितना होता है 35.5, लिख दो 35.5, 35 टू 70, ये हो जाएगा 71, ठीक है, ये हो जाएगा 40 प्लस 71, ये आ जाएगा तुम्हारा ट्रिपल वन, समझ गए, ट्रिपल वन ग्राम। देखो ये हो जाएगा तुम्हारा 111, समझ गए, ट्रिपल वन इंटू आर की वैल्यू अभी देखी 0.082, ठीक, इंटू टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन। बस डब्ल्यू की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है, डब्ल्यू की वैल्यू हमें निकालनी है, सब टर्म को इस साइड लेके आ जाओ, पुट कर दो, ठीक है। डब्ल्यू इक्वल टू क्या जाएगा तुम्हारा, देखो अब ये सब किस में आ जाएंगे, इसके नीचे में जाएंगे और डब्ल्यू ऊपर ही रहेगा, ठीक है। डब्ल्यू इज इक्वल टू आ जाएगा तुम्हारा 3.42 ग्राम। जब इसको सॉल्व करोगे तो आ जाएगा तुम्हारा 3.42 ग्राम, समझ गए बात, ठीक है, ये आ गया 3.42 ग्राम। अब देखो ये वैल्यू एक बार बताना है कि कहाँ से आई, ये वैल्यू बताना है का, ठीक है। चलो यहीं से देख सकते हो तुम लोग, जल्दी जल्दी देख लेते हैं क्या है तुम्हारा। पाई इंटू आर की वैल्यू अगर सिर्फ निकालनी तो क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा I into C into T is equal to R, ठीक है। टेम्परेचर क्या होता है केल्विन, ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा केल्विन इनवर्स, ठीक है। ये क्या होता है अपना मोल पर लीटर, मोल पर लीटर तो लीटर ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा लीटर, और मोल ऊपर जाएगा तो मोल इनवर्स, ठीक है। आई की वैल्यू कुछ होती नहीं क्योंकि वो दोनों कट जाते हैं, हमें पता है, ठीक है। और पाई, पाई मतलब क्या है, प्रेशर है, तो ये हो जाएगा एटीएम, ठीक है, ATM mole inverse litre kelvin inverse, समझ गए बात, ठीक। तो ये वैल्यू हो गई हमारी, और ये हमारा इतना वेट किसका, सी ए सी एल टू का प्रेजेंट है, ठीक है। ये इसलिए एडिशनल बता दी क्योंकि इसमें कंफ्यूजन हो जाती है थोड़ी बहुत, ठीक है। चलो ठीक, अब दूसरा देखते हैं हम। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि डिटरमाइन द ऑस्मोटिक प्रेशर, मतलब तुम्हें क्या निकालना है, पाई निकालना है, ठीक है, ऑफ सॉल्यूशन प्रिपेयर्ड बाय डिसॉल्विंग कितने milligram, 25 milligram of K two S O four in 2 litre of water, इतने degree Celsius, degree Celsius, assuming that it's completely dissociate. ये सोच रहे हैं कि पूरा का पूरा डिसोसिएट हो गया, हमें ऐसा एज्यूम करना है। चलो डिसोसिएट हो गया है मतलब क्या, कैसे हुआ होगा, K two S O four is equal to, मतलब इज इक्वल टू नहीं, गिव्स, कैसे डिसोसिएट हुआ होगा, रिवर्सिबली, ठीक है। के दो आयन देगा अपने plus S O four two minus, ऐसे ही होगा डिसॉल्व। भाई दो आयन के तो किसके आएंगे, पोटेशियम के और सल्फेट मिलेगा हमें, ठीक है। चलो ठीक है, ये सब तो हो गया हमारा। अब हम एक बार देख लेते हैं कि हमको गिवन क्या क्या है। ऑस्मोटिक प्रेशर हमें निकालना है तो पाई हमको निकालना है, वो हमें नहीं पता, ठीक है। हमारे पास क्या है, हमारे पास गिवन वेट है, ठीक है, गिवन वेट है W इज इक्वल टू कितना है, ट्वेंटी फाइव एम जी, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है, वॉल्यूम है, वॉल्यूम है हमारे पास टू लीटर, ठीक है। टेम्परेचर है हमारे पास, टेम्परेचर हम हमेशा किस में लेते हैं, केल्विन में, क्योंकि आर की वैल्यू अभी देखी थी हमने, वो भी किस में आती है, केल्विन में, ठीक है। चलो क्या है हमारे पास, 25 डिग्री सेल्सियस, इसको कन्वर्ट करोगे 273 प्लस 25, तो ये कितना जाएगा तुम्हारा 298 केल्विन, ठीक है। चलो एज्यूमिंग दैट ये पूरा डिसोसिएट हो गया, मतलब हमें क्या क्या चाहिए रहेगा, पाई इज इक्वल टू क्या होता है, आई सी की जगह मैं सीधे रख रहा हूँ नंबर ऑफ मोल्स, मतलब देखो एन अपॉन वी लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, समझ जाना, number of moles upon volume मतलब किसकी बात चल रही है, सी की, I C. R into T, R की वैल्यू तो हमें पता होती है, आर की वैल्यू फिर से लिख लो, क्या होगी जीरो पॉइंट जीरो एट टू, ठीक है, यूनिट लिख लेना, ठीक। बस अब रख दो यहाँ पे, वॉल्यूम कितना है टू लीटर, रख दो यहाँ पे, देखो पाई की वैल्यू इंटू वॉल्यूम के इधर लेके आ रहा हूँ, two is equal to I, I क्या होता है, आई होता है कि कितना आयन डिसोसिएट हुआ है, ठीक है। तो कितने आयंस बने हैं हमें ये बताओ भाई, दो आयंस बने हैं पोटेशियम के और एक आयन बना है किसका, एसओ फोर का, तो टू प्लस वन कितने आयन बने, थ्री, तो आई की वैल्यू हो जाएगी तुम्हारी थ्री। समझ गए, कितना डिसोसिएट हुआ उससे मतलब है, समझ गए बात, ठीक। हमने उसमें भी पढ़ा था, फिर से वांट हॉफ फैक्टर का वही वाला लगा लेना कि सॉल्यूट के particle after dissociation upon before dissociation, समझ गए, बिफोर डिसोसिएशन तो एक ही था ना, समझ गए बात। चलो ठीक, वहां से निकालने तो आई की वैल्यू आई थ्री इंटू, अब एन, एन की वैल्यू कहां से लेके आओगे, given mass upon molecular mass, ठीक है। गिवन मास कितना है हमारा, गिवन मास है हमारा ट्वेंटी फाइव एम जी। अब बचा मॉलिक्यूलर मास, ठीक, मॉलिक्यूलर मास किसका, के टू एस ओ फोर का, के टू एस ओ फोर क्या आएगा, two into thirty nine plus sulphur का कितना होता है thirty two plus four into sixteen, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारी value, one seven four gram, one seventy four gram, ठीक है। यहाँ पे रख दो one seventy four gram into zero point zero eight two into temperature कितना है टू नाइन्टी एट। सब कुछ है हमारे पास, बस अब एक चीज़ गौर करो, ये एम जी में ये ग्राम में, ठीक है, या तो इसको कर लो तुम ग्राम में या तो इसको कर लो तुम एम जी में, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको फिर से करते हैं ग्राम में, क्योंकि ग्राम बड़ी यूनिट है इसलिए उसको कर रहे हैं, ठीक। बस लेके चल जाओ, पाई इज इक्वल टू, सीधे इधर कर दे रहा हूं मैं, क्या हो जाएगा ये थ्री इंटू, इसको करो twenty five into ten to the power minus three gram upon one seventy four, two उधर आ गया तो इंटू टू, ठीक, into zero point zero eight two into two ninety eight.
समझ गए? तो पाई की वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी? पाई की वैल्यू आएगी 5.27 point two seven into ten to the power minus three A T M. A T M क्यों आया? प्रेशर है, ए टी एम के टर्म में आता ही आता। समझ गए बात? तो कितना है? 5.27 point two seven into ten to the power minus three A T M. समझ गए बात? ठीक है, क्या क्या लग रहा था तुम्हें? बस तुम्हें फॉर्मूला पता होना चाहिए, आई क्या होता है वो पता होना चाहिए, ठीक है। और given mass upon molecular mass convert करना मत भूलना। और पिछली बार भी बोला था, अभी भी बोल रहा हूँ कि जब भी यूनिट देखें सबसे पहले उन पे अंडरलाइन करो, जैसे एम जी, जैसे कि लीटर, जैसे कि तुम्हें क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है तुम्हें, तो ये सबको तुम्हें कन्वर्ट करना पड़ेगा। लीटर को तो नहीं, लेकिन दोनों को तो कन्वर्ट करना पड़ा ना, तो सबसे पहले उन पर सर्कल लगाओ। समझ गए बात? ठीक है, चलो इसी के साथ ये वाला क्वेश्चन भी हो गया हमारा। चलो इसी के साथ हमने इस, इस क्वेश्चन के साथ हमने ये वाला चैप्टर कर दिया है फिनिश, ठीक है। उम्मीद है आप सबको समझ में आया होगा, साथ में करा होगा, ठीक है। वैल्यूज़ में थोड़ा इधर उधर अच्छे से देखते जाना, ठीक है। चलो आर की वैल्यू हमने देखी थी, वो जो, अ, क्या है तुम्हारा जो यूनिट है वो याद रखना अच्छे से, ठीक। चलो ठीक, तो मैं हूँ अर्पित फ्रॉम LearnoHub, फ्री है पर बेस्ट है।